हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई, कैसे हैं आप लोग? अगर राजा बनना है तो गुलाम की तरह मेहनत करना सीखिए, cgl टारगेट करें। वाह बेटे, हैं देखिए, गुलाम की तरह मेहनत करने से राजा नहीं बनते, राजा जैसी मेंटलिटी रखने से राजा बनते हैं, ठीक है। <laughs> तो राजा जैसी मेंटलिटी रखिए। <laughs> ये बच्चा कह रहा है, ए, एक डायलॉग ये भी बड़ा फेमस है कि आज राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो हकदार होगा। ये कौन सी फिल्म का डायलॉग है? एक्चुअली डायलॉग को सही करना पड़ेगा। राजा का बेटा तो ऑलरेडी राजा है ही, वो तो राजा बनेगा ही। दिक्कत इस बात की है कि जो गरीब है, भूले भटके तबके का है, वो राजा बन पाता है कि नहीं। राजा का बेटा तो राजा ही रहेगा। <laughs> This is the correct dialogue. <laughs> ठीक है, तो आपको राजा बनना है, वो तो राजा है ही भाई, जिसके पिताजी के पास नौ दस गाड़ियां हैं, दिल्ली में कोठी बनी रखी हैं, प्राइवेट जेट से घूमते, वो तो राजा है ही है भाई। अब अनिल अंबानी जी जो है, सॉरी मुकेश अंबानी जी नाना बने, दो दो लड़का लड़की एक साथ हुए, वो राजा नहीं है क्या? चलते फिरते राजा ही है। जिस देश में जाएंगे वहां प्राइवेट जेट उठाएगा उनको तन्नक सर, वहीं उतारेगा उनको महल के आगे। दिक्कत यह है कि आप राजा बन पाते हो कि नहीं, तो आप मेहनत करिए उसके लिए, ठीक है। हाँ, फर्जी डायलॉग बाजी ना करा करो, वास्तविकता में जियो, वास्तविकता में। <laughs> बच्चा अगर हनुमान टीजर देखा क्या मैंने? हाँ, हनुमान जी का टीजर मैंने देखा, बारह करोड़ में बहुत बढ़िया वीएफएक्स बनाए उन्होंने। चलिए दोस्त, तो प्रॉफिट लॉस हम आज से पढ़ने वाले हैं। प्रॉफिट लॉस केवल अर्थमेटिक में नहीं, जिंदगी में बहुत काम आता है, ठीक है भाई। जिंदगी का बस एक दो ही नजरिए है, प्रॉफिट लॉस। आदमी बस लाभ हानि के लिए ही काम करता है, तो लाभ होता रहे आपके जीवन में, यही दुआ है, ठीक। प्रॉफिट लॉस अर्थमेटिक का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे इंपॉर्टेंट टॉपिक पूरे अर्थमेटिक में है नहीं। ऐसे ही जीवन में, जीवन में जो है प्रॉफिट लॉस, लाभ हानि, इसी के इर्द गिर्द आपका घूमता रहता है। सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है लाइफ का। हालांकि ये चैप्टर बहुत बड़ा है, जब मैं इसकी शीट बनाने बैठा तो मुझे लगा कि एक क्लास में इसको करवा पाना मुश्किल है, ठीक। तो जितना भी हो पाएगा आज हम उसकी क्लास में करेंगे, ठीक है, और पूरी मेहनत से, शिद्दत से आखिर तक पढ़ेंगे। सर डेली क्यों नहीं पढ़ाते हो? बेटा डेली ही तो पढ़ा रहा हूं, दिक्कत यह कि तुम लोग डेली नहीं पढ़ते हो, मैं तो डेली पढ़ाता हूं। हाँ, यूट्यूब पे बेशक डेली नहीं हो पाता है, एप्लीकेशन पे तो हम डेली पढ़ा रहे हैं, सैटरडे को भी पढ़ा रहे हैं, रात को भी पढ़ा रहे हैं। अरे जैकेट अच्छी लग रही है ना? हाँ। <laughs> शुरू करें कहानी आज की। आ, जी शुरू कर सर, मैथ बेसिक से पढ़ाना है, क्या करें? हाँ मैथ्स बेसिक से ही पढ़ाएंगे भैया, सवन कुमार एप्लीकेशन पे। शुरू करें? चलिए देखो, सबसे पहले मैं आपको ना छोटी छोटी बातें बताऊंगा, छोटी छोटी बातें ही जीवन में मायने रखती हैं। सीपीएसपी आप जानते हैं? अच्छा सीपी का नाम सुना है आपने? सीपी कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य, एसपी सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य। सीपी क्या है? कि किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी आइटम को खरीदने में आपने जो टोटल इन्वेस्टमेंट कर दिया वो सीपी है। अब खरीदने के बाद आपने उस आर्टिकल को जिस दाम में सेल करा उसको हम एसपी कहते हैं, सेलिंग प्राइस। तो खरीदा गया मूल्य कॉस्ट प्राइस, बेचा गया मूल्य सेलिंग प्राइस। अब मेरे दोस्तों प्रॉफिट, अगर आप सेलिंग प्राइस ज्यादा रखते हो, किसी सामान को कम दाम में खरीद के ज्यादा में बेचते हो, तो मेरे दोस्तों आपको प्रॉफिट होगा। The amount the seller incurs after selling the product less than its cost price is mentioned as loss. अगर किसी सामान को बेचने से आपको प्रोडक्ट पे अभी कॉस्ट प्राइस से कम अमाउंट मिला है तो यानी कि आपको लॉस होगा, हानि होगी। बहुत बेसिक सी बातें, सभी बच्चे इनको जानते हैं। तो मोटा मोटी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपका सेलिंग प्राइस ज्यादा है कॉस्ट प्राइस से तो आपको प्रॉफिट होगा, लाभ होगा। प्रॉफिट मतलब लाभ, और प्रॉफिट क्या होता है? Selling price minus cost price. या फिर मैं ऐसे भी कह सकता हूं कि सेलिंग प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट होता है। ये बात तो आप जानते ही हैं। लेकिन अगर आपका कॉस्ट प्राइस ज्यादा है, सेलिंग प्राइस कम है, सामान महंगा खरीदा सस्ते में बिका, तो उस केस में आपको लॉस होगा। तो लॉस होगा जी cost price minus selling price, क्योंकि आपका सीपी ज्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है। तो यहां से अगर मैं सेलिंग प्राइस कहूंगा तो क्या आएगा जी? कॉस्ट प्राइस माइनस लॉस। लेकिन अगर आपका कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस के बराबर है, जितने में सामान खरीदा उतने रुपए में ही बेच दिया, तो इसको बोलते हैं no profit no loss condition. ना ही कोई आपको लाभ हुआ ना ही कोई आपको हानि हुई। प्रॉफिट लॉस मेरा फेवरेट टॉपिक है, सीआईएसआई भी बच्चे जानते ही हैं। <laughs> बच्चे कह रहा सर फिर तो जिंदगी में प्रॉफिट कैसे हो ये बता दीजिए, प्रणाम। आईएएस लाइफ, देखो इंसानों के जीवन में प्रॉफिट लॉस दोनों होते हैं। वो देवता होते हैं बेटा जिनके जीवन में केवल प्रॉफिट ही प्रॉफिट होता है। अब तुम भगवान कुबेर तो हो नहीं कि तुम्हें बस प्रॉफिट ही दिखता रहे। चलिए इधर देखिएगा, भौतिक मनुष्य के जीवन में दोनों चीजें मिलेंगी। अब प्रॉफिट या लॉस रुपीस में तो हम निकाल ही सकते हैं, लेकिन आकर रुपीस में चिल्लाने लगेंगे ना, आज मुझे दो करोड़ रुपए का टर्नओवर हुआ, मेरा दो करोड़ प्रॉफिट हुआ, तो सामने वाला चाकू लेके आपको तैयार हो जाएगा निकालने के लिए कि पैसा निकाल। तो इसलिए हम ये जानकारी परसेंटेज की फॉर्म में देते हैं, ठीक है। तो प्रॉफिट परसेंटेज हो चाहे लॉस परसेंटेज हो, दोनों ही सीपी को बेस मान के, क्रय मूल्य को बेस मान के निकाला जाता है। ये बहुत मामूली सी बात है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण बात है। चाहे प्रॉफिट परसेंटेज हो चाहे लॉस परसेंटेज हो, हमेशा सीपी को बेस मान के निकाला जाता है। प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है कि प्रॉफिट कितना हो रहा है आपको रुपीस में बटे cost price into hundred percent, this is your profit.
ठीक है भाई, हालांकि हम करेंगे सब रेशियो से, सब फर्जी बातें हैं। Selling price minus cost price upon cost price into hundred percent, this is profit. Clear? <laughs> बच्चे अगर पैसा ही पैसा होगा आफ्टर दिस चैप्टर। हाँ बिल्कुल पैसा ही पैसा होगा भाई, बस ये दिक्कत है कि तुम्हारे पास होगा कि दूसरे के पास। देखिए लॉस परसेंटेज, लॉस परसेंटेज कैसे निकालते हैं? आपको लॉस कितने का है upon cost price into hundred percent. तो बेस क्या है, हमेशा सीपी आपका बेस रहेगा। बात समझे? परसेंटेज में कन्वर्ट कर रहे हैं ना, इसलिए सौ से गुणा करके प्रतिशत का साइन लगाएंगे। भाई लॉस क्या होता है? लॉस होता है cost price minus selling price और upon cost price into hundred percent. Clear है बात समझे? आप बोलोगे जी सर। ना मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, सपोज मेरे दोस्तों आपकी एक फैक्ट्री है, भगवान करे आपकी एक फैक्ट्री हो, सरकारी नौकरी हो, नौकरी ना हो तो फैक्ट्री हो, ठीक है दोस्त। कॉस्ट प्राइस, आपकी एक फैक्ट्री है शर्ट बनाने की, कमीज बनाने की, जिसमें आप गंदी गंदी शर्ट बनाते हो, उनके बटन उधड़ जाते हैं, तो शर्ट को बनाने में आपका खर्च आया पांच सौ रुपए। कितना खर्च आया? तो आप कहोगे सर पांच सौ रुपए खर्चा आया, यही है आपका कॉस्ट प्राइस। मैं आपको एक एग्जांपल से समझाना चाहता हूं कि एक शर्ट को बनाने में आपको पांच सौ रुपए का खर्चा आया। आपने बोला महंगी बेचूंगा, आपने आठ सौ रुपए का स्टीकर लगा के मार्केट में चिपका दिया कि जिसको शर्ट चाहिए वो आठ सौ रुपए दे के जाओ और शर्ट घर को लेके जाओ। तो जो स्टीकर लगा के आप प्राइस बाजार में चिपकाते हो उसी को हम बोलते हैं एमआरपी, अंकित मूल्य, बाजारी मूल्य, खुदरा मूल्य, सूची मूल्य। ठीक है भाई, दिस इज द एमआरपी. आठ सौ रुपए का स्टीकर लगा के आपने मार्केट में चिपका दिया, तो कॉस्ट प्राइस था पांच सौ, आठ सौ का स्टीकर लगा के आपने मार्केट में चिपका दिया, तो मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना ज्यादा है? तो आप कहोगे sir mark price cost price से तीन सौ रुपए ज्यादा है। इसी को हम कहते हैं मार्कअप। मार्कअप का मतलब यह होता है कि किसी आर्टिकल का जो एमआरपी है, जो बाजारी मूल्य है, जो अंकित मूल्य है, वो उसके कॉस्ट प्राइस से कितने रुपए ज्यादा है। समझ में आया? आप बोलोगे जी सर। तो कॉस्ट प्राइस है पांच सौ, मार्क प्राइस है आठ सौ, तो पांच सौ से अगर इसको मैं परसेंटेज में कहना चाहूंगा, सीपी आपका पांच सौ है, मार्क प्राइस आठ सौ है, तो मार्क प्राइस कितना ज्यादा है? तीन सौ ज्यादा है, तीन बटे पांच यानी कि सिक्सटी परसेंट। तो यानी कि मार्कअप परसेंटेज कितना है? सिक्सटी परसेंट है। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई। अब घटिया क्वालिटी की शर्ट आपने बनाई है और कर भी क्या सकते हो तुम, शर्ट बिकने को तैयार नहीं, आपने बोला सस्ती दे देंगे, डिस्काउंट दे देंगे। मैं आपकी दुकान में गया, आप बोले सर आप ले लो शर्ट, आपके पुराने स्टूडेंट हैं, बैच भी लिए थे। <laughs> मैंने कहा तुम पे दया करेंगे, शर्ट खरीदेंगे। <laughs> आठ सौ रुपए की एमआरपी है, मैंने बोला घटिया क्वालिटी की शर्ट है, सस्ते में दो। तो आप बोलोगे जी सर आपके लिए एक दाम छह सौ रुपए। <laughs> दुकान से, दुकान पर आए हो खाली हाथ नहीं जाने देंगे, 600 की शर्ट देंगे। <laughs> ठीक है भाई, तो 600 रुपए की आपने मुझे वो शर्ट बेच दी। <laughs> तो 800 रुपए आपने एमआरपी लगाया था, 600 रुपए की बेच दी, तो 200 रुपए क्या किया मेरे दोस्तों आपने, ये 200 रुपए दोस्तों डिस्काउंट दिया। बात समझे? आप बोलोगे जी सर, तो 200 रुपए इज द डिस्काउंट, छूट, बट्टा, समझे? यानी कि डिस्काउंट हमेशा एमआरपी पे दिया जाता है, बाजारी मूल्य पे दिया जाता है, समझे? 800 रुपए एमआरपी था, कितना था मार्क प्राइस? 800। 800 पे आपने 200 रुपए का डिस्काउंट दिया, तो परसेंटेज में कितना डिस्काउंट है? 200 बटे 800, एक बटे चार। एक बटे चार का मतलब 25% यहां पे मेरे दोस्तों आपने डिस्काउंट दिया, 25%। क्लियर? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। लेकिन आप अपने हिसाब से देखो, आपको भी अपने बीबी बच्चे पालने होंगे, अगर हो पाए तो, ब्याह हो गया आपका टाइम पे, तो कॉस्ट प्राइस 500 है, आपने 500 रुपए की शर्ट बनाई थी, आपकी शर्ट 600 रुपए की बिकी, तो आप देखोगे भैया 500 की बनाई थी, 600 की बिकी, तो मुझे 100 रुपए का मुनाफा हुआ। 500 रुपए के सामान पर मुझे 100 रुपए का प्रॉफिट हुआ, यानी कि प्रॉफिट हुआ मुझे एक बटे पांच। एक बटे पांच का मतलब मुझे 20% का यहां पर प्रॉफिट हुआ। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई। तो स्टूडेंट्स क्या आपको दिखाई नहीं दे रहा कि ये सक्सेसिव है? सक्सेसिव, अगर आप इसको ध्यान से देखो, ये कॉस्ट प्राइस है, पहले कॉस्ट प्राइस को बढ़ाया गया है मार्कअप परसेंटेज से, जो नई वैल्यू आई फिर इसको घटाया गया है डी परसेंटेज से, और इनका जो नेट इफेक्टिव है वो प्रॉफिट परसेंटेज है, यानी कि प्रॉफिट परसेंटेज कोई और नई चीज नहीं है, मार्कअप परसेंटेज और डिस्काउंट परसेंटेज का ही सक्सेसिव होता है। बहुत ही गोल्डन कंसेप्ट है, 40 बार मैं बता चुका हूं। प्रॉफिट परसेंटेज जो होता है कोई नई नवेली चीज नहीं है, मार्कअप परसेंटेज और डिस्काउंट परसेंटेज का सक्सेसिव होता है। आप बोलोगे जी सर, सक्सेसिव के लिए आप या तो ये फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हो भाई, एक्स और वाई का सक्सेसिव क्या होता है, x plus Y plus X Y बटे सौ, या फिर आप रेशियो भी लगा सकते हो। वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है दोस्त। भाई आप अगर यहां इस एग्जांपल से देखो, आपने मार्कअप कितना किया, आपने 60% मार्कअप किया है, उसके बाद आपने डिस्काउंट कितना दिया है, तो आप कहोगे सर हमने 25% डिस्काउंट दिया है, तो प्रॉफिट कितना है, 60 माइनस 25 माइनस 60 गुणा 25 बटे सौ। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई है, ठीक है भाई। तो 25 छिके 15 हो जाएगा, 25 15 40, 60 में से 40 घटाएंगे कितना आएगा आपका 20%। तो 20% प्रॉफिट आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आप बोलोगे हाँ जी सर, यानी कि मार्क परसेंटेज और डिस्काउंट परसेंटेज का सक्सेसिव ही प्रॉफिट परसेंटेज होता है। अंशुल कह रहे हैं आपसे भी प्रॉफिट कर लिया। अंशुल विद्यार्थी हो तुम, तुम्हारा दर्द देखा नहीं जाता। <laughs> ठीक है, ये बात समझ में आ गई।
आगे चलें, चलो दोस्त, तो इसी बात को मैंने यहां पे और इलेबरेट करके लिखा है कि भाई मार्कअप क्या होता है। मार्कअप का मतलब है देसी भाषा में कि मार्क प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना ज्यादा है। सभी टाइप कवर करवा दूंगा 100 सवाल में प्रॉफिट लॉस के। तो मार्कअप बराबर हो जाएगा जी mark price minus cost price, ठीक है ना। अगर मैं यहां से मार्क प्राइस निकालूं तो मार्क प्राइस क्या होगा, cost price plus markup. Markup का मतलब MP is how much greater than CP. अगर आपको मार्कअप परसेंटेज निकालना है तो मार्कअप परसेंटेज हमेशा सीपी को बेस मान के निकलेगा, सीपी को। भाई मार्कअप परसेंटेज का क्या मतलब है कि किसी वस्तु पर आपने कितना मार्कअप किया है, उसका कॉस्ट प्राइस क्या है मेरे दोस्तों, इंटू हंड्रेड परसेंट, यानी कि MP minus CP upon CP into hundred percent. This is your markup percentage. अगला डिस्काउंट। डिस्काउंट हमेशा मार्क प्राइस पे दिया जाता है। डिस्काउंट क्या होता है, छूट क्या होता है भाई, एमपी माइनस डिस्काउंट क्या है मेरे प्यारे भाई, एमपी माइनस एसपी, ठीक है भाई। आप बोलोगे जी sir, what is the discount, MP minus SP. आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। तो मार्क प्राइस जो होता है वो सेलिंग प्राइस प्लस डिस्काउंट होता है। डिस्काउंट हमेशा मार्क प्राइस को बेस मान के निकाला जाता है। तो डिस्काउंट परसेंटेज क्या होगा जी, डिस्काउंट कितना है रुपीस में बटे मार्क प्राइस अंकित मूल्य इंटू हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। Discount is what, mark price minus selling price upon mark price into hundred percent. आगे चलें, ये मैंने अभी आपको समझाई दिया मेरे दोस्तों कि यहां से प्रॉफिट परसेंटेज जो होता है बच्चा पार्टी वो क्या है अभी, मार्कअप परसेंटेज और डिस्काउंट परसेंटेज का सक्सेसिव होता है। M is markup percentage. What is M? M is the markup percentage. What is capital D? This is the discount percentage. Clear? अबे हाँ है ना, कभी तो कुछ बोल दिया करो, ठीक है भाई। लास्ट कंसेप्ट मैं आपको और समझाता हूं, ध्यान से सुनेगा, उसके बाद केवल सवाल उड़ाएंगे। जैसे भाई ये है cost price, what is this, this is cost price. मैं आपसे पूछूंगा कि कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट कमाने के बाद क्या आता है। कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट आप कमाओगे तो क्या आता है मेरे प्यारे, प्रॉफिट को मैं पी परसेंटेज लिख देता हूं। कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट कमाने के बाद क्या आता है, जवाब दीजिएगा। भैया प्रॉफिट या लॉस कोई अलग बात नहीं है, loss is just a negative profit, आप ऐसे कह सकते हैं। कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट कमाने के बाद क्या आता है, तो आपका जवाब होगा सर जी सेलिंग प्राइस आता है। यानी कि सेलिंग प्राइस कोई नई चीज नहीं है, selling price is just cost price plus profit. Yes और नो? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। अब लेकिन मैं आपसे ये पूछूं कि बताओ बच्चा, मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देने के बाद क्या आता है? मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देने के बाद क्या आता है? तो आप कहोगे सर मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देने के बाद भी सेलिंग प्राइस आता है। मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देने के बाद भी सेलिंग प्राइस आता है। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई। This is the most important concept. ये बात समझे, क्लियर है? आप बोलोगे जी सर। यानी कि मेरे प्यारे भाई अगर मैं सीपी को उधर ले आऊं तो मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का जो डिफरेंस होगा वो क्या होता है? उस आर्टिकल पे होने वाले प्रॉफिट प्लस डिस्काउंट के बराबर होता है। ठीक है, this is the most important concept. बात समझे कि नहीं समझे? क्लियर? अच्छा चलिए दोस्तों, एक छोटी सी बात मैं आपको और बता देता हूं। बताओ कौन सी बात बता दें? देखिएगा मेरे प्यारे भाई, जैसे हर चीज अपने आप पे सौ परसेंट होती है। आप बोलोगे हाँ जी सर हर चीज अपने आप में सौ परसेंट होती है, कॉस्ट प्राइस भी सौ परसेंट होता है। सौ परसेंट पे पी परसेंट अगर आप प्रॉफिट कमाओगे तो सेलिंग प्राइस क्या आएगा मेरे प्यारे भाई? तो आप कहोगे सौ परसेंट पे पी परसेंट प्रॉफिट कमाओगे तो सेलिंग प्राइस जो होगा वो कॉस्ट प्राइस का हंड्रेड प्लस पी परसेंट होगा। सेलिंग प्राइस क्या होगा? कॉस्ट प्राइस का हंड्रेड प्लस पी परसेंट होगा। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल से मल्टीप्लाइंग फैक्टर जानते हैं भाई, हर चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, मार्क प्राइस भी हंड्रेड परसेंट होता है। हंड्रेड परसेंट पे डी परसेंट आप डिस्काउंट दोगे, सौ में से डी प्रतिशत कम कर दोगे तो सेलिंग प्राइस क्या होगा? मार्क प्राइस का हंड्रेड माइनस डी परसेंट होगा। मार्क प्राइस का हंड्रेड माइनस डी परसेंट होगा। दिस शुड बी इक्वल, ये इक्वल होना चाहिए भाई, ये भी ये भी एसपी है, ये भी एसपी है। तो बच्चों यहां से सीपी से एमपी का रेशियो क्या आएगा? सीपी से एमपी का रेशियो आएगा मेरे प्यारे भाई, एमपी को हम इधर ले आते हैं, ये उधर चला जाएगा, hundred minus discount upon hundred plus profit. यही फंडा है जिसको आप तोते की तरह रखते हो। तो सीपी अपॉन एमपी बराबर hundred minus D upon hundred plus P. This is the golden concept. ठीक, अगर आपको ये सारी बातें समझ में आई हैं उड़ उड़ के, तो अब आप मुझको इस पे बेस सवाल करके बताइएगा। सवाल आपके सामने फेंक के मारेंगे, एक नंबर करो। सारे सवाल प्रीवियस ईयर है, मैंने नहीं क्रिएट करे हैं ये, ठीक है ना, प्री के हिसाब से ही है। एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। <laughs> आप मुझे बताओ कि आप वीडियो को लाइक क्यों नहीं करते हैं दोस्तों? आप पढ़ लेते हैं, आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं, चैनल को ज्वाइन कर लेते हैं, अपना सारा फायदा उठा लेते हैं। एक ग्रेटिट्यूड तो होना चाहिए ना। अगर आप किसी से कहीं से भी कोई भी आपको किसी प्रकार का बेनिफिट मिल रहा है तो एक ग्रेटिट्यूड तो होना चाहिए। बट अगर गुरुजी आपको फाइनेंस मिनिस्टर होना चाहिए, मुझे फाइनेंस मिनिस्टर बनाया ना तो मैं आके रात को आठ बजे अनाउंस करूंगा, मित्रों जीएसटी माफ, there is no GST, income tax आज से डिलीट किया जाता है, इनकम टैक्स की सारी किताबों को जला दिया जाए, इनकम टैक्स जीएसटी डिपार्टमेंट समाप्त। <laughs> पहला काम, देश में खुशी की लहर, सरकार गरीब जनता अमीर। <laughs> रमेश ने अपनी बाइक सोलह हजार तीन सौ चौरासी रुपए में बेची और उसे बीस परसेंट का लॉस हुआ, ठीक है। तीस परसेंट का प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए उसे बाइक को किस कीमत पर बेचना चाहिए था? तीस परसेंट का प्रॉफिट प्राप्त करना है मेरे प्यारे भाई, तो किस कीमत पे सेल करना चाहिए? वन थर्टी परसेंट, वन पॉइंट थ्री में सेल करना चाहिए। तो आंसर जो भी होगा तेरह का मल्टीपल होगा, तेरह का। ऑप्शन से चेक करो, तेरह का मल्टीपल ये तो है नहीं, छब्बीस। देखो जैसे छब्बीस हजार छह सौ चौबीस है, कैसे चेक करूंगा तेरह का मल्टीपल? भाई छब्बीस हजार तो कट ही रहा है ना तेरह से, मैं केवल इसको चेक कर लूंगा, ये तेरह से कटता है, हाँ जी कटता है। ये सात सौ चौबीस तेरह से कटता है, ये नहीं कटता। छब्बीस हजार तेरह से कट जाएगा, बचेगा अट्ठारह सौ चौबीस। अट्ठारह सौ चौबीस में तेरह सौ कट जाएगा, बचेगा पांच सौ चौबीस। पांच सौ चौबीस भी तेरह से नहीं कटता। एक अकेला सी ऑप्शन ऐसा जो तेरह से कटता है, ये उत्तर हो जाएगा। <laughs> तो मेरे प्यारे भाई रमेश ने एक बाइक खरीदे सोलह हजार तीन सौ चौरासी रुपए में। अगर आपको सॉल्व करना है, बीस परसेंट का, सॉरी बेची है सोलह हजार तीन सौ चौरासी रुपए में बेची, बीस परसेंट का लॉस हुआ। लॉस किस पे होता है? सीपी पे। अगर सीपी हंड्रेड परसेंट है तो उसने बाइक एट्टी परसेंट पे बेची, ये एट्टी परसेंट की वैल्यू है, ये एट्टी परसेंट की वैल्यू, तो एक परसेंट की वैल्यू क्या होगी दोस्तों? बटे अस्सी, एक परसेंट की वैल्यू है। आपसे पूछा थर्टी परसेंट प्रॉफिट कमाने के लिए कितने में सेल करना होगा, तो थर्टी परसेंट प्रॉफिट कमाने के लिए वन थर्टी परसेंट में सेल करना होगा, तो वन थर्टी परसेंट की वैल्यू यहां से निकाल लीजिए। ये मेरे दोस्तों सवाल का आंसर आ जाएगा, ये वाला ऑप्शन करेक्ट बैठेगा। तो वन लाइनर सवाल है, ऑप्शन से कर सकते हैं।
<laughs> सवाल नंबर है <laughs> दो जी, जवाब दीजिएगा। <laughs> एक बच्चे कह रहा कुछ भी कहो हम लाइक नहीं करेंगे, हमारी जीएफ ने धोखा दिया है। <laughs> अबे तुम्हारे धोखे का मेरी वीडियो से क्या लेना देना है, हैं? और तुम्हारा <laughs> तुम्हारी जैसी नौटंकी वाले को वो धोखा नहीं देगी तो और क्या देंगे बताओ। बच्चे कह रहा आपकी नेटवर्थ कितनी है, ये क्या होता है भाई? हिंदी में बोलो, हिंदी में जी। कोई वस्तु 640 रुपए में बेचकर एक आदमी को उसके सेलिंग प्राइस पर 15% का लॉस होता है, सेलिंग प्राइस पर 15% का लॉस है। तो आपसे पूछा है कि कॉस्ट प्राइस पर 15% प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए उसे किस दाम पर बेचना चाहिए? सीपी पर 15%। 15% प्रॉफिट प्राप्त करने का मतलब 15% की फ्रैक्शन लो तीन बटे बीस है, यानी कि तेईस बटे बीस में सेल करना होगा 23। आंसर 23 का मल्टीपल आएगा मेरे दोस्तों, 23 का मल्टीपल। जो ऑप्शन 23 से कटेगा वो मेरे प्यारे भाई इसका आंसर होगा। तो 23 का मल्टीपल भी चेक कर सकते हैं, एक रास्ता ये है, समय लगेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। सॉल्व भी कर सकते हैं, जैसे भाई 640 रुपए में बेचा और 640 रुपए में बेचने पर आपको 15% का लॉस हुआ, 15% का लॉस हुआ सेलिंग प्राइस पर, सेलिंग प्राइस पर 15% का लॉस हुआ। इसका मतलब समझ रहे हैं कि अगर सेलिंग प्राइस आपका 20 रुपए है, आपने कितने बेचा? 640 रुपए में, 20 यूनिट की वैल्यू है, 20 यूनिट में बेचने पर आपको 3 यूनिट का लॉस हुआ, तो कॉस्ट प्राइस कितना होगा? 20 और 3 23, ये आपका कॉस्ट प्राइस आएगा मेरे दोस्तों 23 यूनिट। सीपी आ गया। सीपी पर आपको 15% प्रॉफिट कमाना है तीन बटे बीस, तो कितने में सेल करना होगा भाई? कॉस्ट प्राइस के तेईस बटे बीस में सेल करना होगा, ठीक है ना। 400 से 640 1.6 बार जाएगा मेरे प्यारे भाई, तो यानी कि डेसिमल आएगा आंसर में, अभी नौ छिक्का चौवन चार आएगा मेरे प्यारे भाई, ये आंसर है डी। डी आ रहा है सभी का, क्लियर है? ठीक, आप बोलोगे जी कोई दिक्कत नहीं है, आगे चलेंगे अगले सवाल की तरफ। ये बताइएगा, सवाल बहुत ही आसान है, प्रीवियसर है, बताओ जी। अमित एक वस्तु को 167.4 रुपए में बेचकर 24% का प्रॉफिट कमाता है। 38% का प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए उसे सेलिंग प्राइस को कितना बढ़ाना चाहिए? तो मेरे प्यारे भाई सुनिएगा, 24% प्रॉफिट वो कमा रहा है, प्रॉफिट कमाना चाहता है 38%, तो भाई यानी कि कितना बढ़ाना होगा? 14%। सेलिंग प्राइस को 14% बढ़ाना पड़ेगा, 14 मतलब 7। आंसर 7 का मल्टीपल आना चाहिए। 7 का मल्टीपल इजीली चेक कर सकते हैं, 7 से नहीं कटता, ये 7, ये तो कट जाता है 7 से ना, ये नहीं कटता, 7 दूनी 14, ये भी नहीं कटता और ये भी नहीं कटता, तो आंसर ए ऑप्शन है।
ओनली वन। सॉल्व करना चाहते देखिए किसी आर्टिकल को आपने 167.4 रुपए में बेचा, आपको 24% का प्रॉफिट हुआ। कॉस्ट प्राइस हमेशा 100% होता है, 100% पे 24% आपको प्रॉफिट हो रहा है तो 124% की वैल्यू है, ये 124% की वैल्यू है, 1% की वैल्यू आ गई। पूछा 38% प्रॉफिट अर्न करने के लिए सेलिंग प्राइस को कितना बढ़ाना होगा, तो 14% आपको बढ़ाना होगा मेरे प्यारे भाई। तो यहां से 1% की वैल्यू 14% की वैल्यू आपसे पूछी थी, तो मल्टीप्लाई बाय 14 ये उत्तर आ जाए। क्लियर है? मुझे लगता है सारे भाइयों को ये बात अच्छे से समझ में आ गई है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 नंबर, जवाब दो। एक टीवी को 8% के प्रॉफिट पर बेचा गया, अगर इसे पच्चीस सौ तिरपन रुपए कम में बेचा गया होता तो 15% की लॉस होती, ठीक है। 18% प्रॉफिट कमाने के लिए इस टीवी का सेलिंग प्राइस क्या होना चाहिए? अब देखो इस सवाल के जैसे सारे ऑप्शन अलग अलग हैं, ऑप्शन मतलब यूनिट डिजिट अलग अलग हैं, तो मैं इसको यूनिट डिजिट से कर लूंगा बहुत आसानी से। आप किसी टीवी को 8% के प्रॉफिट में बेच रहे थे, अगर इसे पच्चीस सौ तिरपन कम में बेचेंगे तो 15% का लॉस होगा। 8% प्रॉफिट से 15% लॉस पे आगे कितने का गैप आया? 8 और माइनस पंद्रह, तेईस परसेंट का गैप आया। परसेंटेज में 23% का गैप आया। रुपीस में कितना है? पच्चीस सौ तिरपन। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, तो 23% की वैल्यू पच्चीस सौ तिरपन है, 1% की वैल्यू आ गई जी 23, 1% की वैल्यू आ गई। आपसे पूछा 18% प्रॉफिट कमाने के लिए कितने में सेल करना होगा? 18% आपको प्रॉफिट कमाना तो 118% में सेल करना होगा, यानी कि 118। 118% की वैल्यू पूछी थी, तो तीन एकम तीन और एक आठ, यानी कि 8 यूनिट डिजिट आना चाहिए। आंसर है मेरे दोस्तों बी ऑप्शन। ठीक है भाई, सभी को बात समझ में आ गई, बहुत ही इजी सवाल था। आगे चलेंगे। ये बताओ दोस्त, सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर पांचवा, करो जल्दी से। सर ये जो ऑप्शन से सॉल्व कर देते प्लीज, वो ट्रिक हमें भी समझा दें प्लीज। बेटा मैं मल्टीपल चेक कर रहा हूं, बोल तो रहा हूं। प्राइम नंबर जो छुपा होता है ना, 14 में 7 छुपा होता है, 11 13, इन सब का मल्टीपल आपको चेक करना चाहिए। गुरुदेव आपको कपिल शर्मा का शो ज्वाइन कर लेना चाहिए, आप वहां भी आग लगा देंगे। हैं? तुमने मुझे कॉमेडियन समझ रखा है? मास्टर हूं मैं, मास्टर, समझे? <laughs> मास्टर दी ब्लास्टर। और क्यों कपिल शर्मा जी को बेरोजगार करना चाहते हो? उन्होंने इतनी सारी रोल्स रॉयस खरीद रखी, उनका खर्चा कैसे निकलेगा? हैं?
<laughs> जी जवाब दीजिएगा। बड़ी बड़ी लैंग्वेज के सवाल से आपको डरना नहीं है, प्रॉफिट लॉस के सवाल बड़े मजेदार होते हैं और थोड़ी सी कैलकुलेशन आजकल बढ़ा देता है एग्जामिनर। एक shopkeeper sells by mistake an article at 32% less than its original selling price and finds that he get rupees 67.2 less when compared to the original selling price. एक दुकानदार ने गलती से एक सामान को अपने मूल विक्रय मूल्य से 32% कम पर बेचा और उसे 67.2 रुपए कम मिले, ठीक है। If he gets a profit of 40% by selling the article at original selling price, original selling price पर बेचने से 40% का प्रॉफिट होता है। तो आपसे पूछा है आर्टिकल का सीपी कॉस्ट प्राइस क्या है। देखो आपने सेलिंग प्राइस को कितना कम कर दिया, 32%। सेलिंग प्राइस को आपने 32% कम कर दिया तो आपको कितने रुपए कम मिले, 67.2। तो सेलिंग प्राइस का 32% ही 67.2 रुपए के बराबर है। तो यानी कि सेलिंग प्राइस का 32% 67.2 है, 1% कितना है, 32 दूनी 64 और 32 एकम 32, 1% की वैल्यू है 2.1। तो 100% की वैल्यू कितनी है मेरे दोस्तों, 100% की वैल्यू है 210। तो सेलिंग प्राइस आपका 210 रुपए आ गया। बोलो बात सही है? सेलिंग प्राइस का 32% ये 100% निकाल लो। आपसे बोला गया है कि सेलिंग प्राइस, ये ओरिजिनल सेलिंग प्राइस निकाले, ओरिजिनल सेलिंग प्राइस पे बेचने पर 40% प्रॉफिट होता है। 40% का फ्रैक्शन वैल्यू 2/5, 2/5 आपको प्रॉफिट होता है। 2/5 प्रॉफिट का क्या मतलब? 2/5 प्रॉफिट का मतलब ये कि अगर कॉस्ट प्राइस 5 है तो आपका सामान 7 में बिका। अब 7 की वैल्यू सवाल में 210 रुपए दिए 30 गुना, तो 5 की वैल्यू भी 30 गुना होगी 150 रुपए, यानी कि कॉस्ट प्राइस जो होगा वो 150 रुपीज होगा। यही सवाल का आंसर आएगा, ए ऑप्शन करेक्ट है। बताओ आसान सी बात थी, कोई दिक्कत इसमें? सभी बच्चे समझ पा रहे हैं? ये बताइएगा जी। अगला सवाल करो। यदि किसी वस्तु को 30% प्रॉफिट में बेचा जाता है तो उसका सेलिंग प्राइस है 624, ठीक है। यदि वस्तु के कॉस्ट प्राइस को 50 बढ़ा दिया जाए, सेलिंग प्राइस को भी 60 बढ़ा दिया जाए, ओके, तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा और अप्रोक्स में आपको बताना, नियरेस्ट टू एन इंटीजर। यहां पे यूनिट डिजिट डिजिटल सम ऑप्शन मत इस्तेमाल करिएगा, यहां केवल अप्रोक्सीमेशन लगेगा। भाई जब किसी आर्टिकल को 30% के प्रॉफिट में बेचा जाता है तो सेलिंग प्राइस 624 है।
100% सीपी पर 30% प्रॉफिट है, ये 130% की वैल्यू है। कॉस्ट सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, 130%। ऐसे 100% की वैल्यू निकाल लीजिए, कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। आप बोलोगे जी सर अभी तेरह चौका बावन और दस तेरह अट्ठे एक सौ चार, चार सौ अस्सी रुपए। तो भाई कॉस्ट प्राइस मेरे प्यारे भाई 480 रुपए आ गया। यहां तक कोई परेशानी? आप बोलोगे जी सर कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, सही करा है ना। अब क्या बोला है, कॉस्ट प्राइस को 50 रुपए बढ़ा दिया जाए। कॉस्ट प्राइस 480 था, 480 को 50 रुपए बढ़ा दो, 530 रुपए हो गया। सेलिंग प्राइस को 60 रुपए बढ़ा दिया जाए। सेलिंग प्राइस कितना था, 624। सेलिंग प्राइस पहले 624 था ना, 624, 624 को 60 रुपए बढ़ाओगे तो सेलिंग प्राइस हो गया जी 684। अब कितना प्रतिशत प्रॉफिट है, तो 530 का सामान 684 में जा रहा है, तो प्रॉफिट कितना है भैया, तो ये प्रॉफिट है आपका एक सौ चौवन रुपए। एक सौ चौवन रुपए का आपको प्रॉफिट है मेरे प्यारे भैया, यही है ना, 624 और 60। तो परसेंटेज में आपको निकालना है। देखो सारे ऑप्शन 30% के नजदीक हैं। अगर मैं 530 का 30% निकालूं, 530 का 30% कितना होता है, एक सौ उनसठ, यानी कि आंसर 30% से तो कम है, यानी कि कितना कम है मेरे प्यारे भाई, 5। 530 का 1% 5.3 होता है, यानी कि लगभग 29% आएगा। ये ऑप्शन है सी। बेटे 530 का अगर 30% निकालूं तो एक सौ उनसठ है, 30% की वैल्यू है, और 1% होता है 530 का 1% 5.3, यानी कि ये आएगा लगभग 29% की वैल्यू। तो ये लगभग एक सौ चौवन है कि नहीं, तो अप्रोक्स 29% पहुंचेगा। वो नहीं करना कि एक सौ चौवन बटे पांच सौ तीस गुणा सौ परसेंट और लगे भाग करने, अप्रोक्सीमेशन का इस्तेमाल सीखिए। This is the value of 30%, this is the value of 1%, we need difference, that means 29% approx. ठीक है भाई, आगे चलेंगे। अगला सवाल ये बताइएगा जल्दी से करो। अरे समझ आ रहा है ना? बिल्कुल अविनाश साहू। कोई दुकानदार किसी आर्टिकल को 3750 रुपए में बेचता है, ठीक है, यदि वह इस वस्तु को 24% कम में बेचता तो उसे 14% का लाभ होता। कितना प्रॉफिट होता? 14% का प्रॉफिट होता। आपसे पूछा है ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस, आपका आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस पूछा है। देखिए आपने किसी सामान को बच्चों कितने में बेचा, 3750 रुपए में बेचा, ठीक है, 3750 रुपए में बेचा है। अगर आप 24% कम में बेचते, 24% कम में बेचने का मतलब क्या है कि अगर आप 76% में बेचते, 76% में बेचते यानी कि इतने दाम में बेचते, ठीक, अगर आप इतने प्राइस पे बेचते तो आपको चौदह परसेंट का प्रॉफिट होता। कॉस्ट प्राइस सौ परसेंट होता है, सौ प्राइस पे चौदह परसेंट प्रॉफिट होता सौ परसेंट पे, यानी कि एक सौ चौदह परसेंट की वैल्यू होती। और आपसे सौ परसेंट की वैल्यू यहां से पूछी गई है मेरे दोस्तों, ये आ जाएगा ना वन सिंगल लाइन में उड़ाना सीखे, दो जीरो से डेसिमल है भाई। ये किससे जाएगा, अड़तीस से दो बार और मेरे प्यार भी तीन बार, तो ये आ जाएगा सैंतीस सौ पचास दूनी पिछहत्तर सौ बटे तीन, पच्चीस सौ रुपये। तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज आपका कॉस्ट प्राइस होगा। यही इस क्वेश्चन का आंसर है, डी ऑप्शन यहां पर करेक्ट है। समझे? बी बता रहे हैं, बी नहीं भाई डी सही है। ठीक है भाई, सभी का आ गया पच्चीस सौ रुपए, टू सेवन वन सेवन। क्या बोल रहे हो तुम लोग, सही बताया करो। अगला सवाल, सवाल आपके सामने फेंक के मारेंगे हम, आठ नंबर करो जी, बनाइए जल्दी से। सर मैं आपका जूनियर एकेजीसी कॉलेज से दो हज़ार अठारह बैच से आपको देखा था कॉलेज में, आप बाबा हॉस्टल में रहते थे शायद। अच्छा हाँ, बाबा हॉस्टल में रहते थे। <laughs> सरित सरित मीना कह रहे हैं मास्टर जी क्या मैं अब आपको अनसब्सक्राइब कर सकता हूं, अनसब्सक्राइब, क्योंकि अब मेरी नौकरी लग चुकी है। बिल्कुल सरित मीना, आप बिल्कुल कर सकते हैं। अब आप वो उन चैनल को सब्सक्राइब करिए जहां पे मलाइका अरोड़ा सुबह सुबह जिम जाती हैं, है भाई। व्लॉग्स के चैनल सब्सक्राइब करिए। अब आप थोड़ा बर्बादी की दिशा में बढ़ सकते हैं। ये सवाल नंबर आठ, ग्यारह सौ सत्तर रुपए में, हाँ, अच्छा, ग्यारह सौ सत्तर रुपए में किसी सामान को बेचने से अलीशा को उतना ही लॉस होता है जितना उसे इस वस्तु को बाईस परसेंट लाभ में बेचने से होता, प्रॉफिट होता। ठीक है, ओके। यदि वह इसे चौदह सौ पचास रुपए में बेचती है तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा? ये आपके सामने ऑप्शन है, सुनो बहुत अच्छा सवाल है। ग्यारह सौ सत्तर रुपए में किसी आर्टिकल को बेचने से अलीसा को उतना ही लॉस होता है जितना उसे बाईस परसेंट बेचने में बाईस परसेंट प्रॉफिट में बेचने पर गेन होता।
भाई 22% प्रॉफिट में बेचने पर 22% गेन, तो यानी कि 1170 रुपए में बेचने पर 22% लॉस होता है, 22%। 100% पे 22% लॉस होगा तो 78% की वैल्यू है। तो मैं यहां से 100% की वैल्यू निकाल सकता हूं, आप बोलोगे जी सर। तो यहां से उनतालीस तिया और उनतालीस दूनी, ठीक है मेरे प्यारे भी, आप बोलोगे जी यानी कि 1500 रुपए। तो ये कॉस्ट प्राइस जो आ, आ गया आपका 1500 रुपए आ गया। सही किया है भाई? हाँ, 1500 का सामान अगर 1450 रुपए में बेचा जाएगा तो जाहिर सी बात है प्रॉफिट तो होगा नहीं, होगा आपको लॉस ही। और 1500 पे कितने का लॉस है? 50 रुपए का, that means one by thirty loss है। तो ये तो आएगा नहीं, वन बाई थर्टी लॉस है, पचास बटे पंद्रह सौ, तो थ्री पॉइंट थ्री परसेंट आपका अप्रोक्स लॉस आ जाएगा। ठीक है भाई। लाइव चैट में जो है हमारी टीम ने एक पोल ओपन किया है, आप ना सवालों का करेक्ट आंसर उस पर बताते रहा करो। अच्छा ये मुझे क्यों नहीं दिख रहा है करेक्ट आंसर, अलग चैनल से दिखता है। अच्छा हाँ अब दिख रहा है, बहुत बढ़िया आया। 3.3% लॉस सभी बच्चे कर रहे हैं हमारे उड़ उड़ के, ये बताइएगा जल्दी से। सवाल नंबर है आपके सामने प्यारे बच्चे 9, जवाब दो क्या होगा। बहुत ही शानदार सवाल है। <laughs> जी। सवाल है, किसी आर्टिकल को 425.25 में बेचने पर 5.5% का लॉस होता है। ओके, उसी आर्टिकल को 465.75 रुपए में बेचा जाए तो आपसे पूछा प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा, और ऑप्शन आपके सामने एग्जैक्ट आंसर है। देखिएगा कॉस्ट प्राइस हमेशा 100% होता है। अब यहां पे ना परसेंटेज पूछा है, किसी सामान को 425.25 रुपए में बेचने पर, 425.25 रुपए में बेचने पर कितना लॉस है? 5.5% लॉस है। भाई 100% पे 5.5% लॉस होगा तो यानी कि कितने में बिकेगा? 94.5% में। तो 94.5 परसेंटेज के बराबर है कॉस्ट प्राइस का 94.5%। पूछा है 465.75 रुपए में बेचने पर कितने परसेंट का प्रॉफिट या लॉस होगा। तो यानी कि अल्टीमेटली सवाल इतना सा है कि 425.25 अगर 94.5% की वैल्यू है तो 465.75 कितने परसेंट की वैल्यू है, यही तो पूछा गया है। बोलो। अब इस सवाल की आप एग्जैक्ट कैलकुलेशन करने लगे तो शायद आपको एंबुलेंस बुलानी पड़ेगी। 3% बता रहे हैं। अब देखो मेरे दोस्तों, 425 से 465 पे जाना है तो यानी कि लगभग लगभग आपको कितना ऐड करना है, 40.5, यानी कि आपको 40.5 की वैल्यू चाहिए मेरे दोस्तों, यही तो है भाई। इन दोनों को ऐड करूंगा तभी तो ये आएगा, 0.75 हो जाएगा, 425 और ये 40, 465। अब देखिए 425.25 94.5 है, तो 40.5 कितना होगा अप्रोक्स। देखो बच्चों अप्रोक्स, अगर देखिए मेरा मेरे प्यार भी 425.25 94.5 है, अगर मैं 10 से डिवाइड करूंगा, अगर मैं दोनों तरफ 10 से डिवाइड करूंगा, 10 से 10 से अगर मैं दोनों तरफ डिवाइड करूंगा तो 42.525 की जो वैल्यू है, 42.525 की जो वैल्यू है वो 9.45% आएगी। आप समझे कि नहीं समझे? थोड़ा बुद्धि का इस्तेमाल करो, दिमाग में करना। अगर मैं दोनों तरफ 10 से डिवाइड करूंगा तो लगभग बयालीस रुपए की जो वैल्यू है 9.45 आएगी, यह है 40, तो इसके लिए 9.45 से हल्की सी कम होनी चाहिए, अप्रोक्स नौ, 9.1, 9.2 यहां पे कुछ अटकेगी, अप्रोक्स 9% आना चाहिए मेरे प्यारे भाई, 9.45 से हल्का सा कम होना चाहिए 9%। If 42%, 42 rupees is, uh, 9.45, दोनों तरफ 10 से डिवाइड करो तो 40.5 अप्रोक्स 9% होगा। इन दोनों को सम करेंगे मेरे प्यारे भी तो कितना आ रहा है, ये आ रहा है 103.5, यानी कि, और ये अप्रोक्स में कर रहा हूं मेरे दोस्तों, यानी कि इसकी वैल्यू 103.5 है तो लगभग 3.5% प्रॉफिट है। 0.5% जो है वो बहुत गेम प्ले करता है। 3.5% इस क्वेश्चन का आंसर है। बात समझो, पेपर में आप ऐसे करेंगे, ऐसा नहीं कि आप यहां से एक रुपए की वैल्यू निकालो फिर इसकी वैल्यू निकालो, आप गैप की वैल्यू निकालो, गैप कैलकुलेट करना इजी है, ठीक है। 42% बच्चों ने सही आंसर दिया, वेरी गुड मेरे प्यारे भाइयों, ऐसे ही आप आंसर देते रहो। ये बताइएगा सवाल नंबर 10, सवाल है निकिता को एक टेबल फैन को 840 में बेचने पर 20% का प्रॉफिट होता है, एक दीवार घड़ी को 1008 में बेचने पर 12% का प्रॉफिट होगा। वह टेबल फैन को 980 रुपए में बेचती है, तो उसे दीवार घड़ी को किस दाम पर बेचना चाहिए, किस मिनिमम प्राइस पर बेचना चाहिए ताकि दोनों सौदों को मिलाकर कोई नुकसान ना हो, यानी कि no profit no loss condition चाहिए, मतलब टोटल सीपी और टोटल एसपी बराबर होना चाहिए। अब सुनो, निकिता ने एक टेबल फैन को बेचा कितने में, टेबल फैन को 840 में, 20% का प्रॉफिट हुआ, 20% मतलब 1/5 प्रॉफिट हुआ। तो मेरे दोस्तों 6 की वैल्यू है, आप यहां से 5 किलो निकालेंगे तो टेबल का जो कॉस्ट प्राइस है वो 700 रुपये आ गया। तो टेबल का कॉस्ट प्राइस है 700 रुपये आ गया। उसने बेचा दीवार घड़ी को, उसने बेचा वॉच को, वॉच को उसने बेचा कितने में, 1008 में, 12% प्रॉफिट, और 12% की फ्रैक्शन वैल्यू है 3/25, यानी कि अगर कॉस्ट प्राइस 25 है तो 3 प्रॉफिट हुआ है, तो 28 की वैल्यू है। ये कितने की वैल्यू, 28 की वैल्यू है। यहां से आप 25 की वैल्यू निकालेंगे मेरे प्यारे भी, आपका कॉस्ट प्राइस आ जाएगा वॉच का, तो 28 तिया चौरासी, 16 बचेगा 168, तो कितनी बार जाएगा, 6 बार।
और पच्चीस गुणा छत्तीस कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ अभी, और पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ, नहीं साढ़े सात सौ और नौ सौ, साढ़े सात सौ डेढ़ सौ नौ सौ आएगा। ठीक है भाई, तो वॉच नौ सौ रुपए की है, यही है ना, बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं है। अब सुनो, टेबल फैन को नौ सौ अस्सी में बेचा, टेबल फैन की कीमत सात सौ है, सात सौ के सामान को नौ सौ अस्सी में बेचा, तो यहां कितना प्रॉफिट हो गया, यहां दो सौ अस्सी रुपए का प्रॉफिट हो गया प्यारे भाई। सात सौ रुपए के सामान पर अगर उसने नौ सौ रुपए में बेचा है टेबल फैन को, तो यहां दो सौ अस्सी का प्रॉफिट हो गया। क्लियर है? तो मेरे प्यारे भाई ध्यान से समझने की कोशिश करेगा, यहां पर आपको पूरे सौदे में ना तो कोई प्रॉफिट चाहिए ना ही कोई लॉस चाहिए। तो यहां दो सौ अस्सी का नुकसान करा लेते हैं ना, नौ सौ के सामान पे दो सौ अस्सी का आप लॉस करोगे तो वॉच को किस प्राइस पे बेचना चाहिए, छह सौ बीस रुपए में। तो छह सौ बीस रुपए इस सवाल का आंसर है ए ऑप्शन। क्या आप सवाल समझे क्या हुआ? टेबल फैन को आठ सौ चालीस में बेचने पर बीस परसेंट प्रॉफिट हुआ, तो यहां से टेबल फैन का सीपी निकाले सात सौ रुपए। दीवार घड़ी को एक हजार आठ में बेचने पर बारह परसेंट प्रॉफिट हुआ, तो अट्ठाईस की वैल्यू मैंने पच्चीस किलो निकाली, तो वॉच का प्राइस आ गया कॉस्ट प्राइस नौ सौ रुपए। अब टेबल को नौ सौ अस्सी में बेचा, यानी कि टेबल पे दो सौ अस्सी का प्रॉफिट कमा लिया। ओवरऑल ना तो कोई प्रॉफिट चाहिए ना ही कोई लॉस। अगर यहाँ दो सौ अस्सी प्रॉफिट है तो यहाँ दो सौ अस्सी का नुकसान करा दो, छह सौ बीस रुपए में बेचना चाहिए। बड़ा सरल सवाल था, कम से कम आपको सोचना है। ये बताइएगा जल्दी से, सवाल नंबर इलेवन करो फटाफट। प्री लेवल पे ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे दोस्त। रोहित शेखावत कह रहे हैं एसएससी और गर्लफ्रेंड में से किसको चुनो, तुम्हारे पास है ऑप्शन चुनने का? इधर देखिएगा, what will be the actual profit percentage rounded off the nearest integer. तुम किसी को नहीं चुनोगे, एसएससी और वो तुमको चुनेंगी, समझे? तुम्हारे हाथ में नहीं किसी को चुनना। एक्चुअल प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा? After selling an article at a certain price while there occurs a loss of forty five percent on selling the article at three by eight of selling price. सवाल ये है किसी आर्टिकल को बेचने पर एक्चुअल प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा अगर हम उसे सर्टेन प्राइस पर सेल करें। ठीक है, फोर्टी फाइव परसेंट का लॉस होता है अगर हम उस आर्टिकल को सेलिंग प्राइस के थ्री बाई एट पर बेचते हैं, सेलिंग प्राइस के थ्री बाई एट में सेल करते हैं। बड़ा बेसिक सवाल है, ध्यान से सुनेगा। देखिए सीपी हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है।
मैंने मान लिया कि बेस है ना, यही आपका सेलिंग प्राइस है। सेलिंग प्राइस को मैंने आठ मान लिया, तो आठ का थ्री बाई आठ कितना होता है, थ्री, यानी कि तीन रुपए। तीन रुपए में बेचने पर आपको कितना लॉस होता है, पैंतालीस परसेंट। अगर आपको पैंतालीस परसेंट लॉस हो रहा है तो ये कितने की वैल्यू, पचपन परसेंट की वैल्यू है। सौ परसेंट के सामान पे फोर्टी फाइव परसेंट लॉस होगा तो पचपन परसेंट की वैल्यू है। आपसे पूछा सेलिंग प्राइस पे बेचने पर, सर्टेन प्राइस पे बेचने पर कितना प्रॉफिट होगा, आपसे आठ की वैल्यू पूछी है, बताओ जी। तो तीन की वैल्यू पचपन परसेंट है मेरे प्यार भी, ये लगभग एटीन गुना है, है भाई। तो अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस मेरे प्यार भी, यानी कि one forty four percent plus आएगा नहीं, यानी कि चौवालीस परसेंट से ज्यादा ही आपको प्रॉफिट होगा। वो एक ही ऑप्शन है सी, यही करेक्ट हो जाएगा, फोर्टी सेवन परसेंट। भाई तीन रुपए में बेचने पर अगर आपको पैंतालीस परसेंट लॉस हो रहा है तो ये कितने में बिक रहा है, कॉस्ट प्राइस के पचपन परसेंट में बिक रहा है। अगर आप आठ रुपए में बेचोगे तो लगभग एटीन टाइम्स, से भी लगभग एटीन टाइम्स होगा, यानी कि एक सौ चौवालीस परसेंट में सेल होगा। सौ परसेंट से कितना ज्यादा है, फोर्टी फोर परसेंट प्लस ही आएगा आंसर, वो एक ही ऑप्शन में है सी। ऑप्शंस काफी दूर दूर है, उसका फायदा उठाओ। ये सवाल देखो, किसी आर्टिकल को इसके सेलिंग प्राइस के सात बटे बारह में सेल करने से आदमी को सोलह परसेंट का लॉस होता है। यदि इस आर्टिकल को इसके ओरिजिनल सेलिंग प्राइस के नब्बे परसेंट में बेचा जाए तो प्रॉफिट परसेंटेज बताइए। बहुत अच्छा सवाल है। किसी आर्टिकल को सेलिंग प्राइस के सेवन बाई ट्वेल्व में सेल करने पर, सेवन बाई ट्वेल्व यहां बटे ट्वेल्व आ रहा है, तो मैंने सेलिंग प्राइस को ये मान लिया बारह, सेलिंग प्राइस बारह है तो बारह का सात बटे बारह कितना होता है, सात। सात रुपए में बेचने पर आपको सोलह परसेंट लॉस होता है। भाई सीपी सौ परसेंट है, सौ परसेंट पे सोलह परसेंट लॉस होगा तो बिकेगा कितने में, चौरासी परसेंट में बिकेगा। सात की वैल्यू चौरासी परसेंट है, कितने गुना, बारह गुना, ट्वेल्व टाइम्स है, दिखाई दिया। तो आपसे पूछा सेलिंग प्राइस के नब्बे परसेंट में बेचे तो कितना प्रॉफिट होगा। सेलिंग प्राइस है बारह, बारह का नब्बे परसेंट कितना होता है, बारह का नब्बे परसेंट होता है टेन पॉइंट एट। अभी बारह का नब्बे percent ten point eight, ten point eight में बेचने पर कितना प्रॉफिट होगा, आठ दूनी सोलह, छह, छह यूनिट जीत आएगा, यही आंसर है। एक सौ आठ की बारह में गुणा करेंगे एक सौ बीस और बारह अट्ठे छियानवे, एक सौ उनतीस पॉइंट छह परसेंट आया कि नहीं आया? आप बोलोगे जी सर, यानी कि एक सौ उनतीस पॉइंट छह परसेंट में सेल हुआ, सौ परसेंट से कितना एक्स्ट्रा है, twenty nine point six percent extra, यही होगा आपका प्रॉफिट। तेरे दिल की जेल में मुझे ऐसी सजा मिले कि थक जाए दुनिया के वकील और जमानत ना मिले। ललित चौधरी कह रहे हैं वाह बेटे वाह, दिल की जेल में सजा चाहिए इनको, कितने उच्च विचार हैं। माँ बाप आस लगाए बैठे हैं कि बेटा नौकरी लेगा तो घर बनवाएगा, हैं, तीर्थ यात्रा करवाएगा, और बेटों को उनके दिलों में जेल चाहिए। वकील जमानत कुछ होनी चाहिए, परमानेंट जेल में रहना है, बाहर नहीं निकलना है।
<laughs> कितने उच्च विचार हैं, कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। <laughs> पोल का आंसर बताते रहें। बोला है किसी आर्टिकल को 1960 रुपए में बेचने पर जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो उसी आर्टिकल को 1640 रुपए में बेचने से होने वाले लॉस प्रतिशत के बराबर है। 20% प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए आर्टिकल को किस मूल्य पर बेचना होगा? 120% में बेचना होगा। 12 का मल्टीपल, काफी सारे ऑप्शन है, देखो सॉल्व कर लेते हैं, सुनिएगा। अब इस ये सवाल बहुत ही बेसिक है, आप यहां से डायरेक्ट कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हो। आप इस सवाल का मतलब समझो। सवाल का मतलब ये है, देखिए चाहे प्रॉफिट परसेंटेज हो या लॉस परसेंटेज हो, निकलेगा तो सीपी को बेस मान के ना। सवाल ये कहना चाह रहा किसी सामान को 1960 रुपए में बेचने पर उतना ही परसेंटेज प्रॉफिट है जितना 1640 रुपए में बेचने पर लॉस लॉस परसेंटेज है। बात समझ में आई? यानी कि 1960 में बेचने पर जो प्रॉफिट अमाउंट है, 1640 में बेचने पर जो लॉस अमाउंट है वो इक्वल है। तो कॉस्ट प्राइस जो होगा इन दोनों का एवरेज होना चाहिए कि नहीं बच्चों? इन दोनों का एवरेज, इन दोनों के बीच के वैल्यू जोड़ के आधा कर दो, 1900 और 1600 3500, 3500 और 100 3600, 3600 का आधा 1800। तो कॉस्ट प्राइस 1800 रुपए हो गया कि नहीं हो गया? 1800 पे 20% प्रॉफिट चाहिए तो सामान को कितने में बेचना पड़ेगा? 1800 इंटू वन पॉइंट टू यानी कि 2160। 2160 रुपए में सामान को बेचना चाहिए। बी ऑप्शन आंसर है। क्लियर है? आसान से सवाल था, आगे चलेंगे। ये बताइएगा जल्दी से, सवाल नंबर आपके सामने आएगा बच्चों यहां पर 14, जवाब दो। <laughs> अच्छा भैया, बहुत प्यारा सवाल है। देखिए किसी आर्टिकल को 246.8 रुपए में बेचने पर जो प्रॉफिट है वो उसी आर्टिकल को 216 रुपए में बेचने पर होने वाले लॉस की राशि से 20% ज्यादा है। यदि उस आर्टिकल को 320.75 में बेचा जाए तो लॉस या प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा, और आपको यह निकालना है। देखिए क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको क्या चाहिए? क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए चाहिए सीपी। सवाल में क्या बोल रखा है? सवाल में बोल रखा है किसी आर्टिकल को 246.8 रुपए में बेचने पर जो प्रॉफिट होता है वो 20% ज्यादा है जितना जब आप उस सामान को 216 रुपए में बेचते हो जब लॉस होता है उससे। देखिएगा 20% का मतलब होता है जी एक बटे पांच, मतलब 216 रुपए में बेचने पर सपोज आपको 5 यूनिट का लॉस है तो 246.8 में बेचने पर आपको 6 यूनिट का प्रॉफिट है। यही तो कहना चाह रहा है।
दो सौ सोलह में बेचने पर जितना लॉस है उससे बीस परसेंट ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है यहां पर। तो अब बताओ दोनों के बीच गैप कितना है भाई, यहाँ पे गैप कितने का है? आप कहोगे सर छह में छह का जीरो, ये थर्टी पॉइंट एट रुपीज का गैप है, जबकि गैप है कितना, छह और माइनस पांच के बीच में ग्यारह का गैप है। तो ग्यारह की वैल्यू तीस पॉइंट एट रुपए, कितने गुना, ग्यारह दूनी बाईस, टू पॉइंट एट टाइम्स है। एक की वैल्यू है दो दशमलव आठ, तो पांच की वैल्यू कितनी मेरे प्यारे भाई, पांच की वैल्यू है चौदह रुपए, पांच गुना टू पॉइंट एट चौदह रुपए। कहने का मतलब ये हुआ कि जब आप सामान को दो सौ सोलह रुपए में बेचते हो तो आपको चौदह का नुकसान होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है, हर टाइप का रिवीजन करवाऊंगा। दो सौ सोलह में बेचने पर चौदह का नुकसान होता है तो कॉस्ट प्राइस क्या होगा, दो सौ सोलह प्लस चौदह, दो सौ तीस रुपए आपका कॉस्ट प्राइस होगा। अगर आपसे कॉस्ट प्राइस पूछेगा तो दो सौ तीस रुपए आएगा। लेकिन सवाल यह है अगर सामान को तीन सौ बीस पॉइंट सात पांच में बेचा जाए तो कितना प्रॉफिट होगा। दो सौ तीस रुपए का सामान तीन सौ बीस पॉइंट सात पांच में बेचा जा रहा है तो प्रॉफिट कितना है मेरे दोस्तों, नब्बे है। अब ये ना सत्तर और बीस नब्बे, नब्बे पॉइंट सात पांच रुपए का प्रॉफिट है। तो यानी कि सवाल में प्रॉफिट होगा, लॉस तो होगा ही नहीं। ये बहुत अच्छा है एग्जामिनर, दो ऑप्शन हटा देता है। अब दो सौ तीस का अगर मैं चालीस परसेंट भी लूं तो बानवे आएगा, ये नब्बे है, यानी कि चालीस परसेंट से तन्नक्सा ही कम आना चाहिए, बी ऑप्शन होगा। सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ती है आपको, ठीक है ना। क्लियर है, बात समझ में आई? आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन। हाँ जी, सवाल आएगा जी आपके सामने दोस्तों यहां पर फिफ्टीन नंबर, जवाब दीजिएगा। एक टाइप का एक एक क्वेश्चन ले रहे हैं, बहुत है आपके लिए। सुलेखा एक हजार चालीस रुपए में छत्तीस किलो चीनी खरीदती है, वह चीनी को दस किलो चीनी के सेलिंग प्राइस के बराबर प्रॉफिट पर बेचती है। आपसे पूछा पांच किलो चीनी का सेलिंग प्राइस, बहुत अच्छा सवाल है। बेसिक कंसेप्ट से आपको बता देता हूं। जैसे एक किलो चीनी का सीपी सीपी है, एसपी एसपी है। सुलेखा ने एक हजार चालीस रुपए में खरीदी है छत्तीस किलो चीनी, छत्तीस किलो चीनी एक हजार चालीस में। चीनी को बेचती है दस किलोग्राम चीनी के सेलिंग प्राइस के बराबर प्रॉफिट पर। भाई आप मुझे बताओ छत्तीस किलो चीनी पे प्रॉफिट कितना होगा? छत्तीस किलो चीनी पे यही प्रॉफिट होगा कि नहीं? आप बोलोगे हाँ जी सर, ये जो प्रॉफिट है ये दस किलोग्राम चीनी के सेलिंग प्राइस के बराबर है, यही तो बोला है। एक किलो चीनी पे प्रॉफिट एसपी माइनस सीपी छत्तीस किलो पे ये होगा, तो यहां से क्या आ जाएगा, छब्बीस किलो चीनी का जो सेलिंग प्राइस है वो छत्तीस किलो चीनी के कॉस्ट प्राइस के बराबर है। ये आप मेंटली भी सोच सकते हो दिमाग में कि अगर प्रॉफिट दस किलो चीनी के सेलिंग प्राइस के बराबर है, दैट मीन्स बचा छब्बीस, तो छब्बीस का जो सेलिंग प्राइस होगा वो छत्तीस के कॉस्ट प्राइस के बराबर होगा। छत्तीस किलो चीनी का कॉस्ट प्राइस है कितना, एक हजार चालीस रुपए। तो यहां से एक किलो चीनी का जो सेलिंग प्राइस है छब्बीस चौका एक सौ चार होता है मेरे प्यारे, चालीस आ गया। तो एक किलो चीनी का सेलिंग प्राइस चालीस है, पांच किलो का पूछा है तो चालीस पंजे दो सौ रुपए आंसर है, डी ऑप्शन।
<laughs> आगे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चा करा लव यू सुलेखा, सवाल में सुलेखा है ना, अबे तुम्हारी। <laughs> अगला सवाल बताइए जल्दी से, बहुत ही बढ़िया सवाल है बच्चों, जवाब दे दो। है भाई, गीता ने अट्ठाईस सौ रुपए में दो ड्रेस खरीदी, अच्छा बड़ी सस्ती मिल गई। यदि वह एक को दस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचती है प्रत्येक, अच्छा दो ड्रेस अट्ठाईस सौ रुपए ईच बोला है, ओके जी, एक को दस परसेंट प्रॉफिट पर बेचती है तो पूरे लेन देन में पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए उसे दूसरी पोशाक को कितने प्रतिशत के लाभ पर बेचना चाहिए। देखिए गीता ने दो ड्रेस खरीदी, दोनों का सीपी सेम है मेरे प्यारे भी, दोनों का कॉस्ट प्राइस सेम है। अगर आपको कॉस्ट प्राइस सेम दे रखा है तो overall percentage profit should be the average. दो ड्रेस खरीदी, दोनों का प्राइस सेम है, अट्ठाईस सौ अट्ठाईस सौ में खरीदी है, एक को बेचा दस परसेंट के प्रॉफिट पर, ओवरऑल आपको प्रॉफिट करना है पंद्रह परसेंट का, तो दूसरी ड्रेस मेरे प्यारे भाई कितने प्राइस पर बेचनी चाहिए तो पूछा है, तो पंद्रह परसेंट एवरेज होना चाहिए, यानी कि इन दोनों का सम होना चाहिए तीस, तो दस और बीस तीस होता है मेरे प्यारे भाई। तो सेकंड ड्रेस को बीस परसेंट के प्रॉफिट में बेचना पड़ेगा, ये आंसर है, मेंटली कर सकते थे। जब भी सीपी सेम है ना बच्चों, कॉस्ट प्राइस सेम है, तो ओवरऑल प्रॉफिट के लिए आप हमेशा एवरेज निकाल देंगे परसेंटेज इसका, ठीक है ना। समझ में आई बात? बहुत ही इजी सवाल होता है प्यारे भाई ये। आगे चलेंगे, सवाल नंबर है स्टूडेंट्स आपके सामने यहां पर सेवनटीन। करो बच्चों, क्या उत्तर है इस सवाल का? एक और क्वेश्चन है, ऐसा जवाब दीजिएगा। <laughs> जी करो। सवाल है, दो आर्टिकल एक्स और वाई हैं, उनके कॉस्ट प्राइस सेम है। आर्टिकल एक्स को 20% के प्रॉफिट पर बेचा जाता है और आर्टिकल वाई को एक्स के सेलिंग प्राइस से एक सौ छब्बीस रुपए कम में बेचा गया। वाई को एक्स से एक सौ छब्बीस रुपए कम में सेल किया गया। दोनों आर्टिकल पर कुल प्रॉफिट चौदह परसेंट है, तो प्रत्येक का सीपी क्या है? देखिए दो आर्टिकल हैं एक्स और वाई, सवाल में बोला गया दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है, ठीक है भाई। अब आर्टिकल एक्स को बेचा गया बच्चों कितना, बीस परसेंट के प्रॉफिट पे। भाई ओवरऑल प्रॉफिट कितना है? ओवरऑल प्रॉफिट तो चौदह परसेंट है ना, निवल लाभ चौदह परसेंट है। सेलिंग आर्टिकल पे दोनों बोथ आर्टिकल पे चौदह, तो चौदह should be the average, sum should be अट्ठाईस, चौदह शुड बी द एवरेज, तो बीस और आठ अट्ठाईस का आठ आधा चौदह होता है, यानी कि आर्टिकल एक्स पे बीस परसेंट प्रॉफिट है, वाई पे आठ परसेंट प्रॉफिट है, सीपी दोनों का सेम है। तो वाई को एक्स से कितने परसेंट कम में बेचा गया? बारह परसेंट। सवाल के अकॉर्डिंग वाई को एक्स से एक सौ छब्बीस रुपए कम में बेचा गया। बारह परसेंट की वैल्यू एक सौ छब्बीस है। अभी यहां से छह से काटेंगे, दो परसेंट कितना आएगा मेरे दोस्तों, दो परसेंट है इक्कीस रुपए। आपसे पूछा है सीपी, यानी कि मेरे दोस्तों सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट पूछा है, तो पचास से मल्टीप्लाई कर देंगे, इक्कीस पंजे एक सौ पांच, एक हजार पचास रुपए इस क्वेश्चन का आंसर है। सी ऑप्शन करेक्ट है। समझ में आ गया? आठ सौ चालीस नहीं है भाई, सी ऑप्शन आंसर आ रहा है। दोनों तरफ फिफ्टी से मल्टीप्लाई करना है आपको, ठीक है जी। आगे चलेंगे, अगला सवाल, सवाल आपके सामने आएगा मेरे दोस्तों यहां पर। नेक्स्ट किधर गया, एट्टीन नंबर जी, जवाब दीजिएगा दोस्तों, कौन करेगा? मत निकालो मेरा जनाजा उसकी गली से यारो, वरना उसकी मम्मी कहेंगी कमीना मरते मरते भी एक राउंड लगा गया। फेलेस्ट्रिस रीडर क्यों मरने मारने की बात करते हो, अभी तो जीना है लंबा। इधर देखिएगा। <laughs> हाँ जी बताइएगा। <laughs> फेलेस्ट्रिस रीडर बड़े नोटी आदमी हो भाई तुम। रेशमा सत्रह सौ चौंतीस रुपए में दो वस्तुएं ए और बी खरीदती हैं। वो ए को बेचती है सोलह परसेंट के लॉस पर, बी को बेचती है बीस परसेंट के प्रॉफिट पर। दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है। ओके, आर्टिकल ए को ग्यारह सौ सैंतालीस पॉइंट पांच रुपए में बेचा गया है, तो आर्टिकल ए पर प्रॉफिट परसेंटेज ज्ञात करिए। ए बी सी डी चार ऑप्शन है, देखिएगा। यानी कि क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको आर्टिकल ए का कॉस्ट प्राइस चाहिए। ए का कॉस्ट प्राइस नहीं निकलेगा सवाल सॉल्व नहीं होगा। आप देखो, जैसे ए का कॉस्ट प्राइस है ए, बी का बी है। आर्टिकल ए को 16% के मेरे दोस्तों आपने लॉस में बेचा, तो आर्टिकल ए कितने में सेल हुआ, 84% में। आर्टिकल बी को बेचा है 20% के प्रॉफिट में, तो कितने में सेल हुआ है, 120% में। तो दिस शुड बी इक्वल. अब बारह सत्ते चौरासी, बारह दुसाम एक सौ बीस, तो ए और बी के सीपी का रेशियो कितना आ जाएगा, दस रेशियो सात। आर्टिकल ए और आर्टिकल बी के सीपी का रेशियो दस रेशियो सात आएगा। आपको ये लाइन लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप कर सकते थे कि इंटरचेंज होता है। बीस परसेंट प्रॉफिट है तो एक सौ बीस, सोलह परसेंट लॉस है तो एट्टी फोर, एक सौ बीस और एट्टी फोर का रेशियो ले लेंगे हम, दस रेशियो सात। मेरे प्यारे भाई ये दोनों के सीपी का रेशियो है, तो टोटल सीपी होगा दस और सात सत्रह, टोटल सीपी आएगा सत्रह, ठीक है ना।
दस और सात सत्रह। सवाल में सत्रह की वैल्यू कितनी दे रखी है? सत्रह सौ चौंतीस। कितने गुना है? तो आप कहोगे सर एक सौ दो गुना है, वन जीरो टू टाइम्स। तो आर्टिकल ए का सीपी भी एक सौ दो गुना आ गया बच्चों। कितना हो गया एक सौ दो गुना? एक हजार बीस रुपए। तो एक हजार बीस रुपए आर्टिकल ए का सीपी आ गया। बेचा कितने में जा रहा है? ग्यारह सौ सैंतालीस पॉइंट पांच में। ग्यारह सौ सैंतालीस पॉइंट पांच में बेचा जा रहा है। तो कितना प्रॉफिट है बच्चों? ये प्रॉफिट है अस्सी, अभी अस्सी और यहां पे सैंतालीस, यानी कि एक सौ सत्ताईस पॉइंट पांच रुपए का आपको प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। आपको बताना है परसेंटेज में कितना प्रॉफिट हुआ। बार बार गोला कहां से आ जा रहा है ये? देखिए एक हजार बीस का दस परसेंट तो एक सौ दो होता है, दस परसेंट तो आएगा नहीं, ठीक है, दस परसेंट तो होगा नहीं। बारह परसेंट से यूनिट जीट जा, चार बनेगा, दो दूनी चार, साढ़े दस भी नहीं होगा मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना, यही बचेगा डी ऑप्शन साढ़े बारह। ओके, एक हजार बीस का दस परसेंट एक सौ दो हो जाएगा और बचा ढाई परसेंट। एक हजार बीस का ढाई परसेंट यानी कि एक बटे चालीस क्या होगा? एक हजार बीस का बटे चालीस करेंगे तो साढ़े पच्चीस आएगा मेरे प्यारे भाई, एक सौ दो बटे चार। देखो एक सौ सत्ताईस पॉइंट पांच हो रहा है कि नहीं, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, तो D option should be the answer. बहुत ही बेसिक सा सवाल था, ऑप्शन से देखा करो, इससे आपको अंदाजा मिल जाता है कि किसके नजदीक जाना है। सभी बच्चे कर पाए हैं। अगला सवाल, ये सेलिंग प्राइस इक्वल करने वाला क्वेश्चन फेमस है, ये बताइएगा जल्दी से। सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर उन्नीस। हाँ जी, कौन कौन करेगा इस सवाल को बताओ, तो बड़ा सवाल लग रहा है। हाँ, ये क्वेश्चन बड़ा फेमस है। कितने बच्चे इस सवाल को करने की ताकत रखते हैं? ए ने कैलकुलेट किया अपने प्रॉफिट परसेंटेज सेलिंग प्राइस पर, जबकि बी ने कैलकुलेट किया अपना प्रॉफिट परसेंटेज कॉस्ट प्राइस पर। अगर दोनों के प्रॉफिट का डिफरेंस पांच सौ अट्ठासी रुपए है और दोनों ही लोगों के लिए आर्टिकल का सेलिंग प्राइस जो है वो सेम है, और दोनों ये कहते हैं कि हमें अट्ठाईस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो आपसे पूछा selling price of each article, each article का प्रत्येक वस्तु का सेलिंग प्राइस क्या है, ये आपसे पूछा गया है, ऑप्शन सामने है। देखिए दो बंदे हैं ए और बी, दो बंदे ए और बी हैं, ठीक है। यहां नीचे मैं मेरे दोस्तों सीपी लिखूंगा, यहां मैं एसपी लिखूंगा। सुनेगा, थोड़ा लॉजिकली समझने की कोशिश करेगा। दोनों ये कह रहे हैं कि हमें अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट हुआ, दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है, अट्ठाईस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू सात बटे पच्चीस। दिक्कत कहां रही? दिक्कत ये आ रही है कि ए प्रॉफिट कैलकुलेट कर रहा है सेलिंग प्राइस पर, ए कैलकुलेट कर रहा है सेलिंग प्राइस पर, जबकि बी कैलकुलेट कर रहा है कॉस्ट प्राइस पर। ए सेलिंग प्राइस पे प्रॉफिट कैलकुलेट कर रहा है, ए का प्रॉफिट कितना? अट्ठाईस परसेंट, यानी कि ए का सेलिंग प्राइस अगर पच्चीस है ना प्यारे भाई, तो उसका सात प्रॉफिट है, कॉस्ट प्राइस कितना होगा? एटीन।
बी, बी अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करता है सीपी पर, यानी कि बी का सीपी अगर 25 है दोस्तों, बी का कॉस्ट प्राइस अगर 25 है तो प्रॉफिट है 7, सेलिंग प्राइस कितना होगा बी का 32। ये बात सभी लोगों को समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर, ये बात हमें सभी को समझ में आ गई है। सवाल के अकॉर्डिंग दोनों का सेलिंग प्राइस सेम होना चाहिए। एक ने भैया selling price calculate, profit calculate किया एसपी को बेस मान के, इन्हें अगर 25 आपका सेलिंग प्राइस है तो 7 प्रॉफिट है, सीपी 8 होगा। सेलिंग प्राइस सेम होना चाहिए भाई, यहाँ 25 है 32 है, गलत बात है। तो भाई यहाँ सेम करने के लिए मेरे प्यारे भाई किससे गुणा कर देंगे, 32 से। और यहाँ सेम करने के लिए स्टूडेंट्स किससे गुणा करेंगे, तो आप कहोगे सर यहाँ 25 से गुणा करेंगे। दोनों का सेलिंग प्राइस सेम हो गया, ठीक है भाई। तो यहाँ पे प्रॉफिट का डिफरेंस कितना आएगा मेरे दोस्तों, प्रॉफिट का डिफरेंस आपको दे रखा है 588। प्रॉफिट क्या होता है भाई, एसपी माइनस सीपी, इसमें से घटाएंगे 32 तो कॉमन ही है, 25 माइनस अठारह सात हो गया। और यहां से मेरे दोस्तों घटाएंगे 25 तो कॉमन ही है, 32 माइनस पच्चीस सात हो गया। प्रॉफिट का भी आप डिफरेंस लेंगे तो ये भी सात गुणा सात फोर्टी नाइन आ गया मेरे दोस्तों प्रॉफिट का डिफरेंस। 49 की वैल्यू ही सवाल में 588 रुपए दे रखी है, ये ना कितने गुना है, तो उनचास एकम उनचास, नौ बचेगा, ये आपका 12 गुना है। एक की वैल्यू 12 रुपए आ गई। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। इसमें से घटाएंगे तो कॉमन लेके इजीली निकल जाता है प्यारे भाई। प्रत्येक वस्तु का सेलिंग प्राइस, प्रत्येक वस्तु का सेलिंग प्राइस आपको निकालना है तो आपको इसका 12 गुना करना है, 12 टाइम्स। तो 25 गुणा बारह तीन सौ, तीन सौ गुणा बत्तीस छियानवे सौ रुपए। तो ईच वस्तु का जो सेलिंग प्राइस आएगा वो 9600 रुपीज आएगा। यही इस क्वेश्चन का आंसर है, डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, सेलिंग प्राइस सेम करने वाला, ठीक है। चले अगला सवाल, सवाल आपके सामने आएगा जी यहां पर 20 नंबर क्वेश्चन। करिए दोस्त, बनाओ, देखिएगा। अब पेपर में प्रॉफिट लॉस के सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछे आते हैं वो पूछे आते हैं डेविएशन के कंसेप्ट से। अगर आप डेविएशन का इस्तेमाल अच्छे से सीख गए तो आप प्रॉफिट लॉस के इन सवालों को करवा लेंगे, कर लेंगे आसानी से। जो मैं आपको नेक्स्ट टाइप बताने वाला हूं वो सारा डेविएशन का है। देखिएगा, एक व्यापारी ने 50 रुपए पर केजी के हिसाब से 650 किलो गेहूं खरीदे, इसमें से 250 किलो गेहूं बेचे 24% के प्रॉफिट पर, 200 किलो गेहूं बेचे 24% के लॉस पर, ठीक है।
अपने आरंभिक निवेश पर 20% का प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए टोटल 20% का प्रॉफिट अगर चाहिए तो बाकी गेहूं को किस दाम पर बेचना चाहिए, अगर टोटल 20% प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं प्यारे भाई। बहुत ही अच्छा सवाल है मेरे दोस्तों। सबसे पहले मेरे प्यारे भाई जो आपकी क्वांटिटी है उसका रेशियो ले लो, बेस वैल्यू का रेशियो ले लिया करो। ये साढ़े छह सौ है, ये ढाई सौ है, ये दो सौ है, सब कुछ 50 से कट रहा है। मतलब टोटल अगर 13 किलो गेहूं है तो ये है जी 5 किलो गेहूं। 5 किलो गेहूं आपने बेचा है 24% के प्रॉफिट पर, है भी 50 से मेरे दोस्तों काटेंगे 4 बार जा रहा है। 4 किलो गेहूं आपने बेचा है 24% के लॉस पर, बचा कितना प्यारे भाई? भाई 13 में से 5, टोटल तो 13 किलो था ना, 13 में से 5 और 4 9 बिक गया, बचा कितना? 4। तो 4 किलो गेहूं कितने परसेंटेज प्रॉफिट पे बेचना चाहिए जिससे कि ओवरऑल 20% का प्रॉफिट हो, कुल 20% का प्रॉफिट हो। मेरे दोस्तों जवाब दीजिएगा आप सभी लोग, ठीक है ना। तो जो भी आपकी बेस वैल्यू है आप उसका रेशियो ले लिया करो मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, करो। तो ये कितने परसेंट प्रॉफिट पर आपको बेचना चाहिए जिससे कि आपको टोटल 20% प्रॉफिट हो, जवाब दीजिएगा। तो आप कहोगे सर टोटल सामान है कितना, 5 4 9 4 13, तो 13 के सामान पर मुझे 20% प्रॉफिट चाहिए टोटल, यानी कि 260% का मुझे टोटल प्रॉफिट चाहिए। यहां कितना प्रॉफिट हो चुका है, 5 गुणा 24, यहां कितना प्रॉफिट हो चुका है, माइनस चार गुणा चौबीस, तो 24% तो ऑलरेडी हो चुका, 5 गुणा चौबीस माइनस चार गुणा चौबीस, चौबीस बचा ना। 260 में से 24 तो ऑलरेडी हो चुका, बचा कितना, 260 में से आप लोग 24 घटाइएगा तो बचेगा मेरे पैर में 236। 236% का प्रॉफिट चाहिए आपको चार सामान पर, तो कितना आएगा मेरे प्यारे भाई? आप बोलोगे जी सर चार पंजे बीस और यहां पे चार नाम छत्तीस, फिफ्टी नाइन परसेंट, यानी कि रिमेनिंग सामान को 59% के प्रॉफिट पर सेल करना चाहिए। अगर आपसे यह पूछा होता ना कि रिमेनिंग सामान को कितने परसेंट प्रॉफिट पे सेल करना चाहिए तो 59 आ जाता, लेकिन सवाल इससे एक लेवल आगे है। पूछा 50 रुपए पर केजी के हिसाब से गेहूं खरीदे थे, शेष गेहूं को किस दर पर बेचना चाहिए? शेष दर को 59% प्रॉफिट पे बेचना होगा। शेष गेहूं को आपने खरीदा था 50 रुपए पर केजी के हिसाब से, 59% प्रॉफिट में बेचना होगा, तो 50 के 1.59, 159% में बेचना होगा मेरे दोस्तों। इस दाम पे सेल करना होगा। पंद्रह पंजे पिछहत्तर, पिछहत्तर से ज्यादा आंसर आएगा, वो एक ही ऑप्शन है सी, ये करेक्ट होगा।
रुपीस में आपसे पूछा है तो आपको रिमेनिंग गेहूं को 59% के प्रॉफिट में सेल करना होगा। 50 रुपए पे 159% प्रॉफिट लेंगे तो 159% में सेल करेंगे। C option should be the answer. इस सवाल का ऑप्शन और बेहतर सेट किए जा सकते थे, बहुत ही जबरदस्त सवाल है। अरे आया, गुड क्वेश्चन है ना। आगे चलेंगे अगले सवाल की तरफ, मजा आएगा मेरे दोस्तों। ये वैरायटी बहुत ज्यादा फेमस है प्रॉफिट लॉस के सवालों में। ये करिए जी, सवाल नंबर है 21, जवाब दो, कौन करेगा? ठीक है, पांच हजार लाइक्स पूरे हो चुके हैं, अब आगे भी बढ़ाइए। बच्चा कह रहा उन्नीस वाले सवाल का टाइप का एक क्वेश्चन और करवा दीजिए। दीप साधु देखो मैंने एक सवाल करवा दिया ना उस टाइप का, आप उसको दोबारा रिपीट करके देख लो, उस सवाल में सब कुछ है और वो अच्छे डाटा का भी है। मैं हर एक सवाल के एक एक दो दो टाइप ले रहा हूं, लेकिन वो बेस्ट क्वेश्चन ले रहा हूं उस टाइप का। जी बताइएगा। अनुप ने कुछ कलम पिचानवे सौ में खरीदे, उसने 40% कलमों को बेचा 12% के लॉस पर, शेष कलमों का एक तिहाई 25% के प्रॉफिट पर। पूरे सौदे में 10% का प्रॉफिट अर्न करने के लिए उसे शेष कलमों को कितने प्रतिशत पर, कितने प्रतिशत लाभ पर बेचना चाहिए? तो पिचानवे सौ कलम खरीदे, इसका कोई लेना देना नहीं है सवाल से। आप पहले कलमों की संख्या का रेशियो निकालो, कलमों की संख्या का रेशियो। जैसे मेरे प्यारे भाई 100 कलम है, 100 का 40%, 40 कलम उसने बेचे 12% के लॉस पर, शेष कलम कितने बचे जी? शेष कलम बचे 60। मैंने दिमाग में सोच लिया था 60 का एक तिहाई इजीली हो जाएगा। 100 कलम थे प्यारे भाई, जैसे टोटल 100, 100 में से 40 बेच दिए 12% के लॉस में, बचे 60। 60 का एक तिहाई कितना होता है? 20। तो 20 कलम बेचे गए हैं कितना? 25% के प्रॉफिट पर। अब बचे कितने कलम भाई? 60 ठिकाने लग गए, बचे दोस्तों 40 कलम। 40 कलम कितने परसेंट के प्रॉफिट पर बेचने चाहिए कि ओवरऑल आपका 10 परसेंटेज का प्रॉफिट हो, ओवरऑल 10% प्रॉफिट हो। यहाँ रेशियो नहीं ले सकते भाई, यहाँ रेशियो ले सकते बीस से ज्यादा दो रेशियो एक रेशियो दो, आप बोलोगे जी सर बिल्कुल उड़ के रेशियो ले सकते हो, तो आप ना बेस वैल्यू का रेशियो ले लिया करो, दो रेशियो एक रेशियो दो, ठीक है ना। अब बताइए जी जल्दी से क्या आंसर है, ये ऑप्शन है। तो देखो दो और दो चार एक पांच कलम है, पांच कलम पे आपको दस परसेंट प्रॉफिट चाहिए, टोटल पचास हो गया। यहाँ आपको बारह दूनी चौबीस माइनस चौबीस तो मिल ही रहा है ना, माइनस चौबीस, यहाँ कितना है पच्चीस, तो पच्चीस और माइनस चौबीस हो गया एक, पच्चीस और माइनस चौबीस एक हो गया, टोटल आपको पचास चाहिए, तो यहाँ कितना प्रॉफिट चाहिए आपको उनचास परसेंट, फोर्टी नाइन परसेंट प्रॉफिट चाहिए दो कलम पर, तो एक पे बटे दो, उनचास बटे दो आ गया जी साढ़े चौबीस, साढ़े चौबीस परसेंट के प्रॉफिट पर रिमेनिंग कलम को सेल करना पड़ेगा। ए ऑप्शन आंसर है। तो इससे सवाल आसान सवाल क्या होगा?
ठीक है जी, अगला सवाल लेंगे। सवाल आपके सामने आएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट से, 21 नंबर क्वेश्चन था, अपन लोग लेंगे 22 नंबर सवाल जी, जवाब दीजिएगा, करो। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वैरायटी है ये। एक दुकानदार ने छियालीस सौ रुपए में एक टेबल और अट्ठारह सौ रुपए में एक कुर्सी खरीदी है। मेज को 10% प्रॉफिट पर बेचा है, कुर्सी को 6% प्रॉफिट में बेचा है, कुल प्रतिशत लाभ बताइए। देखिए ये आंसर तो कभी आ ही नहीं सकता। अगर टेबल को मेरे दोस्तों 46 की खरीदी है और ये चेयर 1800 की, तो रेशियो बताओ भाई, ये दो से जा रहा है तेईस रेशियो नौ, ट्वेंटी थ्री ratio नाइन आप बोलोगे जिस रे टेबल और चेयर के सीपी का रेशियो है। टेबल को बेचा 10% के प्रॉफिट पे, चेयर को बेचा 6% के प्रॉफिट पे। अब सुनना मेरे प्यारे भाई, अगर बेस सीपी सेम होता तो ओवरऑल आ जाता एवरेज 8%, ये भी नहीं आएगा मेरे प्यारे भाई। मैं देखो अगर कॉस्ट प्राइस दोनों का सेम होता तो ओवरऑल प्रॉफिट आ जाता 8%, लेकिन यह सेम नहीं है, टेबल का ज्यादा है, टेबल का सीपी ज्यादा है, यानी कि आंसर 8 से 10 की तरफ, इसकी तरफ शिफ्ट करेगा, यानी कि आंसर 10 की तरफ शिफ्ट करेगा, 8 से 10 की तरफ, ये नहीं आएगा, 8% से ज्यादा आएगा। ये उत्तर है केवल बी, केवल बाई ऑप्शन ये सवाल किया जा सकता है। बात समझे कि नहीं समझे? अगर सीपी सेम होता तो एवरेज आ जाता ओवरऑल 8%, अगर दोनों का सीपी सेम होता, यहां इसका सीपी ज्यादा है, यानी कि आंसर 10% की तरफ शिफ्ट करेगा, 8 से 10 के बीच में आएगा, वो एक ही ऑप्शन था, खत्म। सॉल्व करना चाहते हैं सीपी का रेशियो मुझे पता है यहां 10% प्रॉफिट है, 10% को ब्रेक कर सकते हैं, 6% प्लस 4%, आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, 6% यहां भी है, 6% यहां भी है, 6% तो होगा ही होगा, आप बोलोगे हाँ जी सर होगा। यहाँ एक्स्ट्रा कितना है, तो 23 चौका मेरे दोस्तों यहाँ पे आपका ये एक्स्ट्रा है, तो ये जो भी एक्स्ट्रा प्रॉफिट है इसको सारे में बांट देंगे, सारा मतलब 23 और 9 32 में बांट देंगे, तो चार अट्ठे बत्तीस, तेईस बटे आठ का मतलब मेरे दोस्तों दो सही सात बटे आठ, तो ये कितना आ जाएगा eight is to seven by eight percent. ये सॉल्व भी हो गया, क्लियर है। सबसे आसान तरीका है ये इस टाइप के सवालों को करने का। आगे चलेंगे, सवाल नंबर आपके सामने आएगा, कौन सा होगा जी अब ये 23 नंबर, जवाब दो। रिप्लाई तो कर रहे हैं ठाकुर साहब आपके मैसेज का, और कैसे रिप्लाई करें सर? मॉक लगाता हूं तो कम नंबर आते हैं, वही प्रीवियस लगाता हूं तो उसमें ज्यादा नंबर आते हैं। गौतम स्वामी को कि आपने केवल चैप्टर वाइज की प्रैक्टिस कर रखी है, मिसलेनियस क्वेश्चन नहीं पढ़े हैं। जितने ज्यादा आप मॉक टेस्ट लगाओगे आपका स्कोर बूस्टअप होगा। चैप्टर वाइज पढ़ना एक अलग चीज है, टाइप वाइज पढ़ना और मिक्स क्वेश्चन सॉल्व करना एक अलग चीज है।
ठीक है, प्रैक्टिस चाहिए उसके लिए। कौन करेगा भाई? बहुत ही प्यारा सवाल है। कार का जो कॉस्ट प्राइस है स्कूटर से डेढ़ सौ परसेंट ज्यादा है। कार का प्राइस पंद्रह परसेंट घटता है, स्कूटर का प्राइस बीस परसेंट बढ़ता है, तो आपसे पूछा परसेंटेज इंक्रीज कितना होगा? Total cost of four cars and five scooters. ये वायरल पैटर्न है भाई। ये है मेरे दोस्तों कार, ये है स्कूटर। बोला कार का मूल्य स्कूटर से डेढ़ सौ परसेंट अधिक है, डेढ़ सौ परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे दो। कार का जो प्राइस है स्कूटर से तीन बटे दो ज्यादा है, यानी कि स्कूटर अगर दो रुपए का है तो कार पांच रुपए की। आप बोलोगे जी सर यही है। हुआ क्या? हुआ ये, कार का मूल्य पंद्रह परसेंट घट गया जबकि स्कूटर का जो प्राइस है वो बीस परसेंट बढ़ गया। तो आपसे पूछा नेट चेंज बताओ, किसमें चेंज बताना है भाई? चार कार, चार कार मेरे प्यारे भाई और पांच स्कूटर के प्राइस में कितने का चेंज आएगा? चार कार और पांच स्कूटर के प्राइस पे, ठीक है भाई, कुल कितने प्रतिशत की कमी या वृद्धि होगी? तो मेरे दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, क्या आप दिमाग नहीं लगा सकते? यहां रेशियो ले लो, चार पंजे बीस और ये दस, बीस रेशियो दस कितना आ गया मेरे प्यारे भाई? तो आपका जवाब होगा सर दो रेशियो एक हो गया, ये दो रेशियो एक हो गया। बेस वैल्यू का आप रेशियो ले लोगे तो चीजें बहुत आसान हो जाएंगी। तो this is two ratio one. आपसे ओवरऑल इफेक्ट पूछा है तो आप नहीं कर सकते क्या? पंद्रह दूनी तीस, माइनस का तीस और प्लस का बीस, माइनस का दस परसेंट आएगा। कितने सामान पर? दो एक तीन रुपए के सामान पर। डाटा बहुत आसान है, वेटेड एवरेज हम लगाएंगे तो माइनस साइन नेगेटिव को बताता है, इंक्रीज नहीं होगा। कितना डिक्रीज है? Three to one by three percent A option decrease है। बोलो समझ पाए? अगला सवाल, सवाल आपके सामने आएगा बच्चों, यहां पर जवाब दीजिएगा। चौबीस नंबर करो बच्चों, क्या उत्तर है? हैं? जिस बच्चे ने यह सवाल कर दिया उसकी नौकरी तीन लगेंगी एक साथ। बड़का बड़का लैंग्वेज देख के डरना नहीं है आप लोगों को। अब भाई जब हकीकत यही है कि पेपर में ज्यादा सबसे ज्यादा क्वेश्चन प्रॉफिट लॉस की लैंग्वेज पे जो आ रहा है, या तो डिस्काउंट पे आता है या फिर ये डेविएशन वाला आता है। अरे मजा आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? आज कोई मैच है क्या? मैच है क्या आज कोई? काय का मैच है?
टेबल का जो प्राइस है कुर्सी से 200 परसेंट ज्यादा है, कुर्सी की कीमत अलमारी से 20 परसेंट कम है। यदि प्रत्येक मेज कुर्सी की कीमत में 25 परसेंट की कमी की जाती है, अलमारी की कीमत में 25 परसेंट की वृद्धि की जाती है, है? तो चार मेज, पांच कुर्सियां, आठ अलमारी की लागत में प्रतिशत वृद्धि या कमी क्या है? ऑप्शन आपके सामने लग रहा है ना गोरा सवाल। न्यूजीलैंड इंडिया का मैच बता रही है, मतलब ये पढ़े ना है बारह बजे के बाद, है वे दुष्टो। अच्छा अमेजन प्राइम पे आ रहा है, टीवी पे ना दे रहे लाइव जी। द कॉस्ट ऑफ, अब यहां पे क्या क्या है, यहां पे है टेबल, चेयर और अलमारी। This is the table, this is the chair, this is the अलमारी। टेबल का जो कॉस्ट प्राइस है वो 200 परसेंट ज्यादा है चेयर से, यानी कि चेयर अगर एक रुपए की है तो आपकी टेबल तीन रुपए की है, 200 परसेंट ज्यादा रखना है। अगली बात, cost of chair is 20 percent less than that of अलमारी। चेयर का जो सीपी है वो अलमारी से 20 परसेंट लेस है। 20 परसेंट मतलब एक बटे पांच। अलमारी अगर पांच रुपए की है तो आपकी चेयर चार रुपए की है। तो बैलेंस करने के लिए बारह रेशियो चार रेशियो पांच हो जाएगा, बारह रेशियो चार रेशियो पांच, यही आ जाएगा मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे जी सर ये तीनों के सीपी का रेशियो आ गया, समझे ना कैसे रेशियो कंबाइंड किया हमने। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा है, यहां तक दिक्कत है बताते रहना, कोई दिक्कत आए तो। टेबल और टेयर, टेबल और टेबल और चेयर दोनों का प्राइस 25-25 परसेंट घटता है भाई, इसका प्राइस भी 25 परसेंट घटा, इसका भी 25 परसेंट घटा, जबकि अलमारी का प्राइस 25 परसेंट बढ़ता है, इसका 25 परसेंट बढ़ा। तो आपसे परसेंटेज इंक्रीज डिक्रीज पूछा है किसमें, चार टेबल, चार टेबल टेंटन और पांच चेयर और और आठ अलमारी के प्राइस में। तो मल्टीप्लाई कर दो, चार टेबल पांच चेयर आठ अलमारी के प्राइस में कितना नेट परसेंटेज का चेंज आएगा, ठीक है जी। तो मेरे प्यारे भाई यहां ध्यान से देखेंगे सब लोग तो चार से कैंसिल आउट हो जाएगा, चार, ये चार और ये चार दूनी आठ, तो कितना आ गया मेरे दोस्तों बारह रेशियो पांच रेशियो दस। तो बारह रेशियो पांच रेशियो दस आ गया, मैं लिख सकता हूं इसको काट के यहाँ पे बारह रेशियो पांच रेशियो दस आ गया। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। आपसे पूछा है ओवरऑल इफेक्ट कितना आएगा, ठीक है जी, ओवरऑल इफेक्ट। तो ये बारह गुणा पच्चीस और ये पांच गुणा पच्चीस माने सत्रह गुणा पच्चीस हो गया और ये दस गुणा पच्चीस।
माइनस सत्रह गुणा पच्चीस प्लस दस गुणा पच्चीस तो आ गया माइनस सात गुणा पच्चीस, तो यानी कि निगेटिव आ रहा है बच्चों। अगर ओवरऑल आंसर निगेटिव आ रहा है तो इंक्रीज नहीं आएगा, डिक्रीज आएगा, ये दोनों ऑप्शन नहीं हो सकते। ठीक है भाई, कितने के समान पर, बारह पांच सत्रह और मेरे दोस्तों ये दस सत्ताईस, सत्ताईस के समान पर, ठीक है ना। तो पच्चीस सत्ते एक सौ पिछहत्तर, एक सौ पिछहत्तर बटे सत्ताईस परसेंट आएगा। क्लियर है? आप बोलोगे जी सर ये डिक्रीज आएगा मेरे दोस्तों। तो ये आंसर दो बचे, साढ़े छह एक छह पॉइंट नाइन, सत्ताईस का सात गुना कितना होता है भाई, एक सौ चालीस और उनचास, एक सौ नवासी, यानी कि मेरे दोस्तों सिक्स पॉइंट नाइन भी नहीं आएगा, ए ऑप्शन आएगा साढ़े छह परसेंट डिक्रीज। अरे बेटा सत्ताईस का सात गुना तो आपका वन एट्टी नाइन पहुंच रहा है ना, एक सौ चालीस और फोर्टी नाइन, ये तो वन सेवेंटी फाइव है, तो यानी कि सात परसेंट के नजदीक थोड़ा ना रहेगा, साढ़े छह परसेंट के नजदीक रहेगा। तो A option should be the correct answer. बहुत ही बढ़िया सवाल था, सभी बच्चे समझ पाए हैं, जबरदस्त क्वेश्चन। आगे चलेंगे, अगला सवाल आपके सामने फेंक के मारेंगे भाई। सवाल नंबर है पच्चीस, जवाब दीजिएगा, कौन कर पाएगा इस सवाल को जी। सवाल MTS 2020 के पेपर में आया था, one of the best quality question है, करिए।
जी बताइएगा भाई इस क्वेश्चन का क्या आंसर है। एक दुकानदार 500 नोटबुक खरीदता है, ठीक है, उसमें से 300 नोटबुक उस मूल्य पर बेचता है जिस मूल्य पर उसने 500 नोटबुक खरीदते, खरीदे थे। 140 नोटबुक को बेचे गए 300 नोटबुक के मूल्य से 20% अधिक दाम पर बेचता है। शेष नोटबुक को क्रय मूल्य पर बेचता है। पूरे लेन देन में उसका प्रॉफिट परसेंटेज क्या है? देखिए एक दुकानदार ने 500 नोटबुक खरीदी, ठीक है भाई, तो भैया मेरे प्यार में मैंने मान लिया कि 500 नोटबुक 500 रुपए के हैं, एक नोटबुक का जो कॉस्ट प्राइस है वो एक रुपए मान लिया। 500 नोटबुक मैंने 500 रुपए के मान लिए, एक नोटबुक एक रुपए का। उसने 300 नोटबुक को बेचा है कितने पर? उस दाम पे जिसमें उसने 500 नोटबुक खरीदे थे। 500 नोटबुक 500 रुपए के खरीदे थे, यानी कि 500 रुपए में बेचा। 300 नोटबुक को उसने कितने में बेचा है मेरे पर? 500 रुपए में बेचा है। 140 नोटबुक को क्या बोला? 140 नोटबुक को बेचे गए 300 नोटबुक के मूल्य से 20% अधिक पर बेचता है। तो 140 नोटबुक को जिसने 300 नोटबुक बेचे हैं उनके मूल्य से 20% अधिक पर बेचता है, तो वे 500 से 20% ज्यादा यानी कि 600 रुपए में बेचेगा। आप बोलोगे जी सर। और शेष नोटबुक को क्रय मूल्य पर बेचता है। शेष नोटबुक कितने बचे भाई? 440 हो गए। शेष नोटबुक बचे 660। 60 नोटबुक कितने में बेचेगा? क्रय मूल्य पर बेच रहा है, यानी कि 60 नोटबुक 60 रुपए की ही बेच रहा है, यही है ना। तो पूरे लेन देन में कितना प्रॉफिट हुआ? तो भाई नोटबुक जो उसकी थी 500 रुपए की थी, 500 रुपए की बिक कितने की गई? बिक गई 660 की। भाई 500 नोटबुक थी उस पर ये पांच छह सौ और साठ, छह सौ साठ रुपए का एक्स्ट्रा प्रॉफिट हुआ। 500 के सामान पे 660 रुपए का एक्स्ट्रा प्रॉफिट हुआ, परसेंटेज में इंटू 100%। तो ये आएगा। कुछ गड़बड़ है क्या? 360 होगा। एक शॉपकीपर ने 500 नोटबुक खरीदी, उसने 300 नोटबुक बेची हैं उस प्राइस पे जिससे जो उसने 500 नोटबुक के लिए पे किया था। तो 500 नोटबुक के इसलिए 500 रुपए पे किए थे, ये हो गया। 140 नोटबुक को बेचे गए 300 नोटबुक के मूल्य से 20% अधिक दाम पर बेचा। बेचे गए 300 नोटबुक के मूल्य से 20%, अच्छा सॉरी सॉरी, बेचे गए 300 नोटबुक के मूल्य से अधिक दाम पर बेचा। तो 300 नोटबुक का मूल्य 300 रुपए ना, 300 का 20% यानी कि 360 आएगा यहाँ पे, सॉरी 360 आएगा। भाई 300 नोटबुक का मूल्य तो 300 रुपए ना, 300 से 20% ज्यादा है, 360 में बेचा। तो भाई देखो 500 रुपए की टोटल नोटबुक थी, 500 में तो ये बिक गया, ये एक्स्ट्रा बिका ना 420, तो 420 रुपए मेरे दोस्तों आपका एक्स्ट्रा हुआ। क्लियर है? 360 प्लस 60, कितने पर मेरे दोस्तों? 500 पर, और परसेंटेज में इंटू हंड्रेड परसेंट। तो कितना आएगा? दो जीरो यहां से, पांच अट्ठे चालीस, पांच चौक बीस, चौरासी परसेंट आ रहा है अभी भी। कहां दिक्कत है इस सवाल में? सिक्सटी एट परसेंट बता रहे हैं बच्चे। पाँच सौ नोटबुक खरीदी हैं, पाँच सौ रुपए की हमने मान ली, ठीक है। तीन सौ नोटबुक को बेचा उस प्राइस पर जिससे उसने पाँच सौ नोटबुक खरीदी थी। पाँच सौ नोटबुक पाँच सौ में खरीदी थी, तो तीन सौ नोटबुक उसने बेच दी पाँच सौ रुपए की। अब उसने एक सौ चालीस नोटबुक को बेचे गए तीन सौ नोटबुक के मूल्य से बीस परसेंट अधिक दाम पर बेचा। तो एक सौ चालीस नोटबुक को बेचे गए तीन सौ नोटबुक का प्राइस तो तीन सौ है ना, तीन सौ से बीस परसेंट ज्यादा है। ओ, एक का पांच बटे तीन, एक सौ चालीस का। हाँ फिर से बताता हूं मेरे दोस्तों, हाँ अब गड़बड़ समझ में आ गई भाई। हमने मान ली कि 500 नोटबुक 500 रुपए की हैं, 300 नोटबुक को उसने बेचा उस प्राइस पे जिसने उसने 500 नोटबुक खरीदे थे, तो 500 नोटबुक 500 रुपए की खरीदे थे, 500 रुपए में बेच दिया, सेलिंग प्राइस है। 140 नोटबुक को बेचा है उसने 300 नोटबुक के मूल्य से 20% अधिक दाम पर। भाई 300 नोटबुक उसने 500 रुपए की बेची है, तो एक नोटबुक पांच बटे तीन रुपए की है, एक नोटबुक। 140 नोटबुक इतने रुपए की होनी चाहिए, 140 नोटबुक इतने रुपए की होनी चाहिए, इससे 20% ज्यादा दाम पर बेचा, यानी कि 1.2 टाइम्स में। तो तीन चौक बारह ही आएगा मेरे दोस्तों यहां से, तो पांच चौक बीस से दो सौ अस्सी रुपए आएगा, टू एट्टी रुपीज। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। बाकी बची 60 नोटबुक, 440 होगी, बाकी बची 60। तो 60 नोटबुक जो वो क्रय मूल्य पर ही बेची, यानी कि 60 नोटबुक 60 रुपए की बेची है। ठीक है जी, आप बोलोगे जी कोई दिक्कत नहीं है। तो आप मुझे बताओ, ये टोटल सामान तो 500 रुपए का हुआ, प्रॉफिट कितने का हुआ? 500 का प्रॉफिट, तो 500 का सामान 500 बिकेगा, ये एक्स्ट्रा बिका है। 280 प्लस 60, 340 रुपए मेरे दोस्तों आपको एक्स्ट्रा में बिका है 500 रुपए का सामान। तो परसेंटेज में कितना आएगा? इंटू हंड्रेड परसेंट, दो जीरो से कैंसिल आउट, तीन सौ चालीस बटे पांच, सिक्सटी एट परसेंट आएगा। ठीक है भाई, तो यहां पे ना 140 नो, ये लैंग्वेज को थोड़ा सा और क्लियर करके लिखना चाहिए, बहुत ही आसान सा सवाल है। आगे चलेंगे, सवाल नंबर है आपके सामने 26, ये बताओ जल्दी से।
सूरज ने साढ़े बारह रुपए की दर से नब्बे वस्तुएं खरीदी, उसमें से साठ परसेंट वस्तुओं को उसने बेचा पंद्रह रुपए पर वस्तु की दर से। शेष में से पचास परसेंट वस्तुओं को उसने बेचा साढ़े दस रुपए की दर से। इस पूरे संव्यवहार में बीस परसेंट का प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए उसे शेष वस्तुओं को किस मूल्य पर बेचना चाहिए? तो यहां पे इस बार एग्जैक्ट मूल्य पूछा है जी, जवाब दो, कौन करेगा? सूरज ने साढ़े बारह रुपए के हिसाब से वस्तु खरीदी, कितनी? नब्बे। साठ परसेंट वस्तुओं को पंद्रह की दर पे बेचा है, पचास परसेंट को साढ़े दस रुपए की दर, दर से बेचा है। ओवरऑल बीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो रिमेनिंग वस्तुओं को किस दर पे बेचना चाहिए? तो पहले वस्तुओं का यहाँ पे ले लो आप रेशियो। जैसे मेरे दोस्तों मैंने टोटल सौ मान ली, नब्बे को छोड़े केवल आपको कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है, मैंने टोटल सौ वस्तुएं मान ली, तो सौ में से साठ परसेंट, साठ वस्तु उसने कितने बेची है? पंद्रह की दर से। एक एक कितने की बेच रहा है? पंद्रह की। बाकी बची चालीस, बाकी चालीस बची, तो चालीस का पचास परसेंट कितना होता है? बीस। बीस वस्तुएं बेची हैं साढ़े दस रुपए की दर से, बाकी कितनी बची? टोटल सौ थी ना, सौ में से अस्सी ठिकाने लगी, बची बीस। बीस वस्तु को किस प्राइस पे बेचना चाहिए कि ओवरऑल उसे मेरे दोस्तों बीस परसेंट का लाभ हो। तो आप यहां से रेशियो ले लो, रेशियो ले सकते हैं, बताओ किससे जा रहा है? बीस से तो कट ही रहा है ना, three ratio one ratio one करके, ये बीस से कट ही गया, three ratio one ratio one. ये सबसे बेस्ट तरीका है कि जो भी आपका बेस वैल्यू उसका रेशियो ले लिया करो। मैंने टोटल सौ वस्तुएं मान ली, तो सौ में से साठ बिक गया, शेष शब्द लगा, एक शब्द पूरे साल को गड़बड़ कर सकता है, शेष को ध्यान रखिएगा, बची चालीस, चालीस का पचास परसेंट आपका बीस हो गया, फिर बीस और बची, रेशियो ले लिया three ratio one ratio one. ये पंद्रह रुपए की एक वस्तु बेच रहे, साढ़े दस की बेच रहे, कितने की बेचनी चाहिए? ओवरऑल बीस परसेंट का प्रॉफिट आपको चाहिए। अब सुनो, साढ़े बारह रुपए की दर से आपने खरीदी थी, अगर आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो आप मुझे बताओ वस्तु कितने की बिकनी चाहिए। साढ़े बारह में अगर मैं बीस परसेंट ऐड करूंगा तो साढ़े बारह का बीस परसेंट होता है ढाई, साढ़े बारह में ढाई जोड़ेंगे तो ओवरऑल प्राइस होना चाहिए आपका पंद्रह। ओवरऑल वस्तु पंद्रह रुपए की बिकनी चाहिए। तो भाई यहां पे हम लगाएंगे रिवर्स डेविएशन, ओवरऑल पंद्रह की बिकनी चाहिए, यहां तो पंद्रह है ही, पंद्रह से कंपेयर करेंगे मेरे प्यारे भाई तो यहां कितना कम है, साढ़े चार रुपए कम है। अगर ओवरऑल पंद्रह तो ये भी पंद्रह होना चाहिए, ये भी पंद्रह होना चाहिए, ये भी पंद्रह होना चाहिए, यहाँ साढ़े चार रुपए कम है, एक वस्तु पे साढ़े चार रुपए कम मिल रहा है, तो साढ़े चार रुपए मेरे दोस्तों एक्स्ट्रा होना चाहिए। कितने आर्टिकल पे? एक आर्टिकल पे बटे एक, तो पंद्रह प्लस साढ़े चार यानी कि साढ़े उन्नीस। तो रिमेनिंग आर्टिकल को साढ़े उन्नीस रुपए पर आर्टिकल पे बेचना पड़ेगा। इससे शॉर्टेस्ट सॉल्यूशन इस सवाल का हो ही नहीं सकता। ये नब्बे वस्तुएं देके ना एग्जामिनर आपकी कैलकुलेशन को इतनी बढ़ा देगा, बहुत ज्यादा है।
मैग्नेट एस्पिरेंट कह रहे हैं सर मैं आपकी वीडियो की छोटी छोटी क्लिप अपने चैनल पे डालता हूं सर, कॉपीराइट स्ट्राइक तो नहीं मारेंगे? मैं किसी भी चैनल पे किसी प्रकार की कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं मारूंगा, कोई भी किसी प्रकार की वीडियो डालो। लेकिन ना कभी कभी ऐसा होता है कि हम किसी और कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं तो बस अपने काम की चीज निकाल लेते हैं, उसके आगे का और पीछे का हिस्सा हटा देते हैं, उससे उसका मीनिंग बिल्कुल बदल जाता है। अब जैसे जैसे हमने जो है एक वीडियो में बोला वो मोदी चोर है, अब वो वो हिस्सा डाल दिया, जबकि मैं कह रहा हूं नीरव मोदी चोर है, वो इंग्लैंड से वापस नहीं लाया जा रहा, कोर्ट केस चल रहा है। अब इतना क्लिप डाल के बवाल कर दिया जाएगा। आप डालें तो आगे पीछे का कंटेक्स्ट जरूर डालें, ऐसा बहुत होता है अपने फायदे के लिए, केवल व्यूज के लिए, और फर्जी चटकारे वाले थंबनेल लगा के जो है यूट्यूब पे गंदगी ना फैलाएं। बाकी आप वीडियो डाल सकते हैं, मैं कोई स्ट्राइक नहीं मारूंगा जब तक उसमें लैंग्वेज के साथ जो है छेड़खानी ना करी जाए। <laughs> ठीक है ना, मर्यादा में रहनी चाहिए वीडियो और उसका थंबनेल। आगे चलते हैं भाई, ये सवाल 26 था। हाँ, सवाल नंबर मेरे दोस्तों आपके सामने 27, ये करो बच्चे। क्या हुआ? Toss delayed due to wet outfield, ये हुई ना बात, ऐसी होना चाहिए। एक दुकानदार साठ रुपए पर केजी, अस्सी रुपए पर केजी और एक सौ बीस रुपए पर केजी वाली तीन चाय को मिलाता है, कितना? पांच आठ सात के रेशियो में। पच्चीस परसेंट प्रॉफिट अर्न करने के लिए उसे चाय के इस मिश्रण को किस दाम पर बेचना चाहिए? ऑप्शन आपके सामने है, करो। ठीक है भाई, एक आदमी तीन टाइप की चाय को मिला रहा है, पांच रुपए किस रेशियो में? पांच आठ सात के रेशियो में वो मिलाता है। चाय का प्राइस कितना है? साठ रुपए, अस्सी रुपए और एक सौ बीस रुपए। ठीक है जी, तो आपसे यही पूछा गया है कि अगर आपको ओवरऑल पच्चीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए तो किस दाम पर बेचना चाहिए। भाई जब पहले तो आप ये निकालो कि अगर तीनों चाय को आप मिक्स कर दोगे तो जो मिक्सचर बनेगा उस मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस क्या होगा, पहले आप ये निकालो मेरे प्यारे भाई। तो मैंने मान लिया कि मिक्सचर का जो कॉस्ट प्राइस है अस्सी होगा, अपनी मर्जी से कुछ भी मान लीजिए। भाई यहां तो बीस कम है मेरे दोस्तों, आप बोलोगे जी सर बीस पंजे सौ, सौ लेस है। भाई मेरे दोस्तों यहां तो अस्सी से कितना ज्यादा है, ये तो चालीस ज्यादा है, चालीस सत्ते दो सौ अस्सी। तो मेरे दोस्तों चालीस सत्ते दो सौ अस्सी हो रहा है, ये बीस पंजे आपका सौ हो रहा है, माइनस का सौ, तो कितना आएगा मेरे दोस्तों एक सौ अस्सी आएगा। एक सौ अस्सी अपॉन पांच आठ तेरह सात बीस, एक सौ अस्सी बटे बीस आ गया नौ, यानी कि एट्टी नाइन। तो eighty nine rupees पर केजी मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। अगर आप इन तीनों चाय को मिक्स करोगे तो जो मिक्सचर बनेगा उसका कॉस्ट प्राइस eighty nine rupee पर केजी आएगा।
ठीक है भाई, 25% प्रॉफिट कमाने के लिए कितने पर बेचना चाहिए? तो 89 है, 25% आपको प्रॉफिट कमाना है तो अगर 88 होता, 88 का 25% 22 होता है और एक का 25% आप निकालेंगे तो 0.25 होता है, यानी कितने दाम पर बेचना पड़ेगा? 0.25 आएगा भी 111.25 इस क्वेश्चन का आंसर बी ऑप्शन। ये आ रहा है सभी का? बोलो कर लोगे अब आप इस टाइप का सवाल? मैंने आपको इस टाइप के जितनी भी वैरायटी बन सकती है ना पेपर में सारी करवाई है दोस्त। जैसे ये वाला क्वेश्चन है सबसे पहला, ठीक है ना, किस दाम पर बेचना चाहिए, ये रिमेनिंग को किस पे बेचना चाहिए। अगर आपको सीपी एक्चुअल दिया हो, हमेशा बेस रेशियो लेके आप करेंगे है भाई। ये मैंने आपको करवाया जहां पे चार पांच आर्टिकल मिक्स कर देते हैं। MTS का एक फेवरेट क्वेश्चन है, ये मैंने करवाया, हर एक टाइप को मैंने करवा दिया मेरे दोस्तों। डेविएशन के जो प्रॉफिट लॉस में सवाल आते हैं एक ही जगह। आगे चलते हैं, अब सवाल नंबर आपके सामने आएगा बच्चों 28। यस, अब यहां से टाइप को चेंज करेंगे, बताओ जल्दी से। ये जो सवाल आपके सामने दिखाई दे रहा, हल्के में मत लीजिएगा, कोई cgl, chsl, cpo, कोई ऐसा पेपर नहीं बचा जिसमें सवाल ना आया हो, डाटा बदल बदल के करो। ठीक है भाई जी। A shopkeeper bought 20 kg of rice at 55 रुपए पर KG, 25 kg of rice at 50 rupee per kg and 35 kg of rice at 60 rupee per kg. He spent a sum of 150 on transportation. Transportation पे 150 खर्च किया उसने। फिर सारे चावल को मिक्स किया और मिक्स करके स्टॉक को बेचा बासठ पॉइंट पांच छह रुपए पर केजी में। तो आपसे पूछा इंटायर ट्रांजैक्शन में कितना प्रॉफिट हुआ। बहुत अच्छा सवाल है, एक एक चीज निकालनी होगी, ध्यान से समझिएगा। और उसने खरीदे हैं 20 किलो चावल 55 रुपए पर केजी वाले, तो कितने हो जाएंगे? 55 गुणा 20, 1100 रुपए के चावल हो जाएंगे। उसने खरीदे 50 रुपए पर केजी वाले 25 किलो चावल, तो 25 पंजे 125, 1250 रुपए के चावल हो जाएंगे। उसने खरीदे 35 किलो चावल 60 रुपए पर केजी वाले, तो कितने के हो जाएंगे? 2100 के। 35 गुणा 60 करेंगे, 2100 रुपए के चावल हो जाएंगे। फिर उसने 150 रुपए ट्रांसपोर्टेशन पे भी खर्च किया, तो ये भी उसके कॉस्ट में काउंट आएगा। तो उसका जो टोटल खर्चा हुआ है मेरे प्यारे भाई, वो टोटल खर्चा ये हुआ है अभी 2000, एक 3000, एक 4000, 4000 हो गया। अब 100 और 100 200 और 250 और 150 करेंगे 400, तो 4600 रुपये आ गया उसका टोटल खर्चा। यही आ गया। आप बोलोगे जी सर, आपसे पूछा है पूरे लेन देन में उसका प्रॉफिट परसेंटेज बताइएगा। 4600 रुपए का टोटल खर्च आया चावल को खरीदने का। उसके बाद उसने क्या किया, सारे चावल को मिक्स किया और मिक्सचर को बासठ पॉइंट पांच छह रुपए पर केजी के हिसाब से बेच दिया। भाई मिक्सचर बना कितना है? मिक्सचर बना है 55, 20 और 25, 50 और 20 70 70 और 55 मेरे दोस्तों 125, 125 केजी मिक्सचर बना है टोटल 125 केजी, देख पा रहे हैं, सब कुछ ऐड करेंगे 70 और 55, 125 केजी मिक्सचर बना है। एक किलो मिक्सचर बिक रहा है बासठ पॉइंट पाँच छह किलो का, पाँच, बासठ पॉइंट पाँच छह रुपये पर किलो, 125 किलो इतने का बिकेगा। तो अल्टीमेटली मेरे प्यारे भाई इतने रुपए का सामान इतने रुपए में बिक गया, तो परसेंटेज प्रॉफिट कितना हुआ, रेशियो ले लेंगे। ऐसा नहीं कि आप एग्जैक्ट इनकी गुणा करने बैठ गए, आप रेशियो ले लो दोस्तों, रेशियो से आपकी कैलकुलेशन आसान हो जाती है, ठीक है ना। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, तो 25 चौका 100 और ये 25 पंजे 125, आप बोलोगे जी सर बिल्कुल, यहां तक कोई परेशानी नहीं है, ठीक। अब मेरे दोस्तों 46 इंटू चार में मेरे प्यारे भाई क्या है, 4 है, यहाँ पे 2 है, 8, 8 से काट लेते हैं तो ये बचेगा जी 23, और 8 से मेरे दोस्तों जब इसको काटोगे तो अट्ठू मट्ठू चौसठ, सॉरी आ अस्सी के जी है, 20, हम्म, गड़बड़ लिख दिया ये हमने, सॉरी, छियालीस सौ रुपये का है मेरे दोस्तों आपका टोटल चावल। चावल की क्वांटिटी जो है ये 20 किलो है, ये आपका 25 किलो है, अभी ये अलग अलग लिखा हुआ है ना, और ये 35 किलो चावल है, ये अलग अलग लिखा हुआ है। 20 किलो चावल ये है, ये 25 किलो चावल है, 35 किलो चावल है। तो टोटल क्वांटिटी 35 और 25 60 और 20 80 किलो चावल है टोटल। तो टोटल चावल यहाँ पे दोस्त 80 किलो आ रहा है, और 80 किलो चावल आपने बेचा है एक किलो बासठ पॉइंट पांच छह रुपए का, तो ये 80 गुणा बासठ पॉइंट पांच छह। अब इसका रेशियो लेंगे मेरे दोस्तों, यहां तक सही है, ठीक है जी। क्या इसमें कोई परेशानी? इसमें कोई भी परेशानी नहीं है। अब देखिए यहाँ पे 23, ओके 46 में प्राइम नंबर 23 आता है, 23 से ही काटो ज्यादा बेटर रहेगा, 23 से दो बार, ठीक है भाई। तो 23 दूनी 46 मेरे प्यारे भी, यहां से कितना बचेगा आपका 46, और ये आपका बचेगा जी यहां से 6, तो 23 छिक्का 138 और 23 सत्ते 161, 23 दूनी 46 से 2.72 चला गया 200, और 2 से मेरे दोस्तों इसको काटेंगे तो मेरे प्यारे भाई 1, और ये हो जाएगा आपका 40। तो कितना आ गया 100 ratio 2.72 टाइम्स ऑफ करेंगे 40 का तो 108, और ये आपका पॉइंट एट, एक सौ आठ पॉइंट एट यही आएगा, ठीक है। बेस को 100 बना लेते हैं तो आपकी कैलकुलेशन आसान होती है, क्योंकि 100 में जो भी चेंज आता है वो डायरेक्ट परसेंटेज में आता है। 100 का सामान इतने में जाएगा तो कितना प्रॉफिट है, 8.8 परसेंटेज प्रॉफिट, ये आंसर है ए ऑप्शन, ठीक है। यूनिट डिजिट भी आप मैच कर सकते हैं इस सवाल को सॉल्व करने के लिए। अगला सवाल सही तो हो गया।
सवाल नंबर है आपके सामने 29। जी ये बताइएगा जल्दी से। एक व्यक्ति 10 कल में 18 रुपए में बेचता है, 24% का प्रॉफिट अर्न करता है। 55% का प्रॉफिट अर्न करने के लिए उसे 1530 में कितनी कलमें बेचनी होगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है ना। एक ही सवाल करवाऊंगा इस टाइप का, एक ही सवाल में समझ लेना, पेपर में बार बार आता है, डाटा बदल बदल के, लैंग्वेज इसकी फिक्स है। इतनी कल में इतने रुपए में बेचता, इतना परसेंट प्रॉफिट हुआ, कितनी कल में कितने रुपए में बेचे कि इतना परसेंट प्रॉफिट हो। तो बेसिक से आप कर सकते हैं रेशियो बना के, इसको सीधा आप ध्यान रखिएगा। 10 कल में, 10 कल में बेची हैं, 10 कल में कितने रुपए में? 18 रुपए में। प्राइस हमेशा नीचे आएगा। 10 कल में कितने रुपए में बेची है? 18 रुपए में बेची है। कितना प्रॉफिट हुआ? 24% प्रॉफिट हुआ। 24% प्रॉफिट का मतलब कितने में सेल हुआ? 124% में सेल हुआ। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, दिस शुड बी इक्वल। बोला है 55% प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए 1530 रुपए में कितनी कल में बेचनी चाहिए? कितनी कल में बेचनी चाहिए? कितने रुपए में? 1530 रुपए में प्यारे भाई। कितना प्रॉफिट अर्न करने के लिए? 55% प्रॉफिट अर्न करने के लिए, यानी कि 155%। 100% में 55% प्रॉफिट अर्न करोगे तो कितना है? 155%। दिस शुड बी इक्वल। तो यही आपको कंटेक्स्ट रखना है। अब इसमें से कोई भी, यहां पे तीन चीजें हैं, इन तीनों में से कोई भी एक चीज मिसिंग करके आपसे पूछ लेगा। फिर से सुनेगा, 10 कल में 18 रुपए में बेची, 24% प्रॉफिट हुआ, 124% में बिका, कितनी कल में 1510 में बेचे कि 55% प्रॉफिट हो। समझ में आया? आप बोलोगे जी बिल्कुल से 31 से चला जाएगा दोस्तों 4 बार, और ये चला जाएगा आपका 5 बार, ठीक है भाई। और यहां से मेरे दोस्तों ये, अ, 9 से अभी 9 दूनी 18 और ये 17, यानी कि ये जो है आपका 85 बार जा रहा है। यहाँ पे 85, 5 से 85 आपका 17 बार जाएगा, 17 रहेगा ही रहेगा, 17 चौका अड़सठ दूसाम 680। तो क्वेश्चन मार्क आप पे यहाँ पे 680 आ जाएगा, तो 680 कलम आपको बिकनी पड़ेंगी। देख सकते थे कि नीचे 17 है, 17 कट नहीं रहा किसी से, तो 17 गायब होगा नहीं, सी ऑप्शन ही उत्तर बनेगा। अगला सवाल, सवाल आपके सामने है बच्चों, यहां पर 30 नंबर जवाब दीजिएगा, करिए। मंजीत ने एक सेकंड हैंड मोटर बाइक खरीदी 22,000 रुपए में, 3,000 रुपए इसकी ओवर हैंडलिंग और मेंटेनेंस पे खर्च कर दी, ओवरहोलिंग पे। फिर उसने बेच दिया इसको 12% के प्रॉफिट पर। अगर इसने 500 रुपए कम में बेचा होता तो उसका परसेंटेज प्रॉफिट कितना होता? ये सवाल है आपके सामने, चार ऑप्शन, बहुत बड़े सवाल है। ये केवल प्रॉफिट लॉस की परिभाषा पे कोई टाइप को फॉलो नहीं करता। 22,000 की बाइक खरीदी थी, 3,000 मेंटेनेंस पे लगा दिए, तो 25,000 रुपए की बाइक पड़ गई उसे। अब 25,000 रुपए पे सुनना, 12% के प्रॉफिट में उसे बेचा, तो पच्चीस हजार में बारह परसेंट के मेरे दोस्तों उसने प्रॉफिट में बेचा है। पांच सौ रुपए कम में बेचा होता तो कितना प्रॉफिट होता, जवाब दीजिएगा मेरे दोस्तों, करो। देखिएगा पच्चीस हजार रुपए में बारह परसेंट का तो प्रॉफिट कमा ही रहा है ना। अगर पांच सौ रुपए कम में बेचेगा तो पच्चीस हजार रुपए का एक परसेंट मेरे दोस्तों ढाई सौ होता है, दो परसेंट होता है पांच सौ, तो प्रॉफिट बारह परसेंट ना होके दो परसेंट कम होगा, प्रॉफिट दस परसेंट हो जाएगा। ये आंसर है। ऐसे कर रहा है, ऐसा नहीं कि आप पहले बारह परसेंट निकाल ले हो फिर पांच सौ घटा रहे हो फिर निकाल ले हो। पच्चीस हजार पे बारह परसेंट तो प्रॉफिट कमा ही रहा है, अगर पांच सौ रुपये कम कर देगा तो परसेंटेज में कितना, पच्चीस हजार का पांच सौ जो होता है वो टू परसेंट होता है, एक परसेंट ढाई सौ, तो बारह परसेंट से दो परसेंट प्रॉफिट अब कम होगा, डायरेक्ट दस परसेंट ही आएगा। बात समाप्त। अगला सवाल, सवाल नंबर होगा जी आपके सामने यहां पर इकतीस। ये करिएगा दोस्तों, दो प्रिंटरों में प्रत्येक को बारह हजार में बेचने पर एक को बीस परसेंट प्रॉफिट हुआ, दूसरे पे बीस परसेंट लॉस हुआ, पूरे लेन देन में हानि या लाभ प्रतिशत बताइए। इंपॉर्टेंट टाइप आ गया, इंपॉर्टेंट यहां लिख दूं मैं। अगर दो आर्टिकल का सेलिंग प्राइस सेम है, अगर दो आर्टिकल का सेलिंग प्राइस सेम है, एक आर्टिकल पे एक्स परसेंटेज प्रॉफिट है, दूसरे आर्टिकल पर एक्स परसेंटेज लॉस है, माइनस मतलब लॉस, पॉजिटिव मतलब प्रॉफिट, तो ओवरऑल आपको हमेशा लॉस होगा। कितना लॉस होगा? एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट का आपको ओवरऑल लॉस होगा, overall x square by hundred percent loss. बात समझे? सबसे बेसिक सवाल है प्रॉफिट लॉस का, ठीक है ना, बिल्कुल टाइप वाइज हम चल रहे हैं। बारह हजार में प्रत्येक प्रिंटर जो उसने बेचा, सेलिंग प्राइस सेम है, एक पे बीस परसेंट प्रॉफिट, दूसरे पे बीस परसेंट लॉस, तो ओवरऑल क्या होगा, चार परसेंट लॉस आ जाएगा मेरे प्यारे भी ओवरऑल, है ना, बीस स्क्वायर बाई हंड्रेड, चार सौ बटे सौ, फोर परसेंट लॉस। समझे? अगला सवाल, सवाल होगा दोस्तों आपके सामने यहां पर थर्टी वन था, अपन लोग लेंगे थर्टी टू नंबर क्वेश्चन जी, जवाब दीजिएगा बाहर भाई, करो। एक व्यक्ति नौ हजार नौ सौ पिछहत्तर वाली प्रति वस्तु के मूल्य पर दो वस्तुएं बेचते, एक आदमी ने दो आर्टिकल बेचे, दोनों ही सेम प्राइस में बेचे नौ हजार नौ सौ पिछहत्तर के, ठीक है भाई। एक आर्टिकल पे पांच परसेंट प्रॉफिट हुआ, दूसरे पे पांच परसेंट लॉस हुआ, उसका ओवरऑल गेन और लॉस बताइए, और आपको आंसर बताना है इस बार रुपीज में। तो भैया ऐसे केस पे प्रॉफिट तो होने का कोई मतलब ही नहीं है ना, होगा तो लॉस ही। अगर एक पे पांच परसेंट प्रॉफिट है, दूसरे पे पांच परसेंट लॉस है, तो ओवरऑल पच्चीस स्क्वायर बटे सौ, पांच स्क्वायर बटे सौ यानी कि पच्चीस बटे सौ, पॉइंट टू फाइव परसेंट का आपको लॉस होगा, ठीक है ना। चलो दोस्त, तो पॉइंट टू फाइव परसेंट का आपको ओवरऑल लॉस होगा, इसी का मल्टीपल ये देखो बी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है पचास रुपए। अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हैं, जैसे हर एक हर आर्टिकल जो टोटल सीपी होता है ना सौ होता है, सौ परसेंट पर अगर पॉइंट टू फाइव परसेंट आप लॉस करवा लोगे तो सामान बिकेगा कितने में, 99.75% में बिकेगा। आप बोलोगे हाँ जी सर इतने में बिकेगा। भाई एक आर्टिकल नौ हजार नौ सौ पिछहत्तर रुपए का बिक रहा है, आपने तो दो आर्टिकल बेचे ना, तो दो आर्टिकल इतने रुपए के बिकेंगे। तो मेरे दोस्तों आप बताओ कितने गुना है, तो आप कहोगे सर जस्ट सौ गुना और दो, टू हंड्रेड टाइम्स है दो सौ गुना। आपको लॉस कितना हुआ, आपको लॉस हुआ पॉइंट टू फाइव परसेंट। तो पॉइंट टू फाइव परसेंट की वैल्यू आपसे पूछे तो ये भी दो सौ गुना आ जाएगा मेरे दोस्तों, यानी कि पचास रुपए ये आपका लॉस है। ये सॉल्व भी कर सकते हैं बट बाई ऑप्शन इजीली हो रहा है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। अगला सवाल, सवाल नंबर आपके सामने आएगा यहां पर थर्टी थ्री नंबर, ये करो दोस्तों जी। एक दुकानदार ने दो वस्तुओं में से प्रत्येक को दस हजार पांच सौ इक्यानवे में बेचा, तो यानी कि दो आर्टिकल का सेलिंग प्राइस सेम है, एक पर उन्नीस परसेंट प्रॉफिट हुआ, दूसरे पर ग्यारह परसेंट लॉस हुआ। पूछा उसका ओवरऑल गेन या लॉस परसेंट, एक पर उन्नीस परसेंट प्रॉफिट है, दूसरे पर ग्यारह परसेंट लॉस है, ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस परसेंटेज पूछा है, जवाब दो। अब यहां तो ये वाला फर्जी तरीका काम नहीं आएगा। हमने आपको कंसेप्ट क्या बताया कि अगर सेलिंग प्राइस सेम है, एक पे एक्स परसेंट प्रॉफिट है, दूसरे पे एक्स परसेंट लॉस है, तो ओवरऑल ये होगा। लेकिन ये ध्यान रखिएगा मेरे दोस्तों, इससे बहुत सवाल आसान हो जाते हैं। अगर दो आर्टिकल का सेलिंग प्राइस सेम है, सेम, एक पे आपको एक्स परसेंटेज प्रॉफिट है, दूसरे पे आपको वाई परसेंट, अगर प्रॉफिट है तो पॉजिटिव लेंगे मेरे दोस्तों अभी, और लॉस है तो नेगेटिव लेंगे। तो ओवरऑल मेरे प्यारे भाई जो आएगा ना हमेशा, अगर अलग अलग है तो ओवरऑल आएगा hundred x plus y, hundred x plus y plus two x y, hundred x plus y plus two x y upon two hundred plus x plus y percentage. कहां से आए वो आपकी चिंता का विषय नहीं है, बस आप मलाई खाइए। अगर दो आर्टिकल का सेलिंग प्राइस सेम है, एक पे एक्स परसेंट है प्रॉफिट, दूसरे पे वाई परसेंट, तो overall hundred x plus y plus two x y upon two hundred plus x plus y percentage होगा। अविनाश कुमार यहां एवरेज नहीं लेंगे, यहां सीपी अगर कॉस्ट प्राइस सेम होता है तो एवरेज लेते हैं, लेकिन अगर सेलिंग प्राइस सेम है बच्चों तो ये फंडा लगेगा, या फिर आप रेशियो से करोगे। मैंने दोनों वैरायटी के क्वेश्चन लिए। अब जैसे ये सवाल है, इसके लिए बेस्ट फॉर्मूला ही है, या रेशियो से कोई फायदा नहीं है लेने देने का। ठीक है भाई, दोनों आर्टिकल को हर एक को दस हजार पांच सौ इक्यानवे बेचा, एक पे उन्नीस परसेंट प्रॉफिट है मेरे प्यारे भाई, दूसरे पे ग्यारह परसेंट लॉस है। तो ओवरऑल क्या आएगा? ओवरऑल आएगा हंड्रेड एक्स प्लस वाई। भाई एक्स प्लस वाई करेंगे तो उन्नीस माइनस ग्यारह, ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, उन्नीस माइनस ग्यारह आठ, आठ सौ minus two X Y plus two X Y करेंगे तो माइनस ही हो जाएगा भाई। उन्नीस गुणा ग्यारह कितना आ जाएगा भाई? दो सौ नौ, दो सौ नौ दूनी चार सौ अठारह upon two hundred plus X plus Y, उन्नीस माइनस ग्यारह आठ, दो सौ आठ आएगा मेरे प्यारे भाई ये। तो प्यारे स्टूडेंट्स ये आया है पॉजिटिव, ये पॉजिटिव आया है यानी कि लॉस तो होगा नहीं, और ये लगभग लगभग दो ही परसेंट आएगा अप्रोक्स, पांच परसेंट तो आएगा नहीं, तो अप्रोक्स वन पॉइंट एट परसेंट आया है। खत्म। कितना समय लगेगा? तो इस टाइप के डाटा के सवाल के लिए फॉर्मूला बेस्ट है, मात्र तीन से चार सेकंड में आप ये सवाल कर सकते हैं कि ऑप्शन आपको दिए हुए होंगे ना, रेशियो से काफी कैलकुलेटिव होगा ये सवाल। ठीक है जी, चलो। लेकिन आप ये वाला सवाल बताओ जी, इस वाले का क्या आंसर होगा? सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर चौंतीस। करो स्टूडेंट जल्दी से करिएगा और बनाओ। अभी ने दो आर्टिकल में से हर एक को पांच हजार दो सौ बीस रुपए में बेचा, सेलिंग प्राइस सेम है। एक आर्टिकल पे उसे सोलह परसेंट गेन हुआ, दूसरे पे दस परसेंट लॉस हुआ। आपसे पूछा उसका प्रॉफिट या लॉस कितना है होल आर्टिकल पे, ये आपसे पूछा गया। आप सुनेगा मेरे प्यारे भाई, ध्यान से समझिएगा। अगर आप इस सवाल को फॉर्मूले से करेंगे तो पहले आपको ओवरऑल परसेंटेज प्रॉफिट लॉस निकलेगा, फिर वहां से आपका सीपी इक्वल करके निकलेगा, तो उसमें समय लगेगा। यहां पर रेशियो ही बेस्ट है मेरे दोस्तों, कि रेशियो एग्जैक्ट आपको मल्टीपल दे देगा। फॉर्मूला तो है ही है करने का तरीका, रेशियो से भी आप इस सवाल को कर सकते हैं। जैसे एक आर्टिकल पे आपको सोलह, दोनों आर्टिकल का सेलिंग प्राइस सेम है, एक पे आपको सोलह परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, सोलह परसेंट की फ्रैक्शन ले लो चार बटे पच्चीस, यानी कि मेरे दोस्तों पच्चीस का सामान है तो कितने में बिक रहा है, उनतीस में।
दूसरे आर्टिकल पे आपको कितना लॉस है, दस परसेंट। दस परसेंट लॉस का मतलब एक बटे दस, दस का समान है तो कितने में बिका है, नौ में। ये बात सही है। अब यहां ध्यान से देखो, सेलिंग प्राइस दोनों आर्टिकल का सेम है ना, दोनों पांच हजार दो सौ बीस रुपए में बेचे, या उनतीस या नौ है, गलत बात है। तो नौ से मल्टीप्लाई करेंगे मेरे प्यारे भाई, या उनतीस से मल्टीप्लाई करेंगे। आपसे पूछा ओवरऑल क्या हुआ, तो ओवरऑल कितने परसेंटेज का प्रॉफिट या लॉस हुआ, ओवरऑल निकालो। देखिए पच्चीस से उनतीस हो गया चार, चार नाम छत्तीस, यहां आपको छत्तीस का प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, एसपी माइनस सीपी घटा। यहां देखिए दस से नौ कितना हुआ, माइनस एक, माइनस एक गुणा उनतीस हुआ माइनस उनतीस, यहाँ उनतीस का लॉस है, यहाँ छत्तीस का प्रॉफिट है या उनतीस का लॉस है, तो छत्तीस माइनस उनतीस है सेवन। तो ओवरऑल आपको प्रॉफिट होगा बच्चों सेवन यूनिट का, लॉस तो होगा ही नहीं, प्रॉफिट होगा सेवन का। आंसर सेवन का मल्टीपल आएगा, एक ही ऑप्शन है ए। बात समाप्त। ठीक है भाई, क्लियर। सॉल्व करना चाहते तो सॉल्व भी कर सकते भाई। सेलिंग प्राइस आपको दिया हुआ है, यहाँ पे सेलिंग प्राइस कितना, उनतीस गुणा नौ, उनतीस गुणा नौ सेलिंग प्राइस है। सवाल में इसकी वैल्यू पांच हजार दो सौ बीस रुपए आपको दी हुई है। ठीक है भाई, उनतीस निम्मा कितना हो जाएगा, दो सौ सत्तर से नौ कम दो सौ इकसठ, ठीक है, तो उसका जस्ट दुगना ट्वेंटी टाइम्स है मेरे प्यारे भाई, तो ये भी सात का ट्वेंटी टाइम्स आ जाएगा, एक सौ चालीस रुपए प्रॉफिट। बताओ है ना मजेदार सवाल। पॉजिटिव फाइनल आंसर आ रहा तो प्रॉफिट है, निगेटिव आएगा तो लॉस होगा। अगला सवाल बनाइएगा। सवाल है स्टूडेंट्स आपके सामने, यहां पर एक चौंतीस नंबर क्वेश्चन था, अपन लोग लेंगे पैंतीस नंबर सवाल। ठीक है जी, बनाओ करो। X sold two cars at same price. X ने मेरे प्यारे में दो कार्स बेची सेम प्राइस में, ठीक है, एक कार पे दस परसेंट प्रॉफिट हुआ है, चलो कोई दिक्कत नहीं। X incurred total loss of बारह percent in the overall transaction. Overall transaction में बारह परसेंटेज का लॉस हुआ है, ठीक है। तो आपसे पूछा अप्रोक्सीमेट प्रॉफिट या लॉस बताइए अदर कार पे, अदर कार पे कितने का अप्रोक्सीमेट आपको लॉस हुआ है। देखिए एक्स ने दो कार बेची समान प्राइस पे, ये कॉस्ट प्राइस है, सेम प्राइस है, सुनते रहिएगा मेरे प्यारे भाई। एक कार को दस परसेंट प्रॉफिट में बेचा, दस परसेंट मतलब अगर कार दस रुपए की है तो मैंने ग्यारह में बेची है पहली कार, क्योंकि दोनों कारों को सेम प्राइस में बेचा, अगर ये ग्यारह में बिकी तो दूसरी भी ग्यारह में बिकी होगी, आप बोलोगे जी सर। यानी कि टोटल सेलिंग प्राइस क्या हो गया, ग्यारह और ग्यारह बाईस हो गया टोटल सेलिंग प्राइस।
अगर ओवरऑल बारह परसेंट लॉस हुआ है, बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या है मेरे प्यारे भाई? चार परसेंट एक बटे पच्चीस, बारह परसेंट तीन बटे पच्चीस। इसका मतलब अगर टोटल पच्चीस का सामान है तो बाईस में बिका, ये तो मतलब हुआ। अगर पच्चीस का सामान है तो टोटल बाईस में बिका है, सामान कितने में बिका है? ग्यारह ग्यारह बाईस, तो टोटल कॉस्ट प्राइस होना चाहिए पच्चीस, यानी कि दस और पंद्रह पच्चीस, यानी कि दूसरी कार का जो सीपी होगा वो पंद्रह होगा। दूसरी कार का सीपी कितना होगा? पंद्रह, यानी कि दूसरी कार पंद्रह रुपए की थी, ग्यारह रुपए में बिकी। दूसरी कार पे कितना लॉस है? चार बटे पंद्रह का लॉस है। एक बटे पंद्रह कितना? Six point six six percentage, तो चार बटे पंद्रह छब्बीस पॉइंट सिक्स छह छह परसेंटेज आएगा। छब्बीस सही दो बटा तीन परसेंटेज होता है ना चार बटे पंद्रह। बी ऑप्शन आंसर है इस सवाल का, सी ऑप्शन नहीं है भाई, बी ऑप्शन सवाल का आंसर है। बहुत ही ज्यादा लॉजिकल सवाल था ये, मस्त एकदम। आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल आपके सामने है भाई ये छत्तीस नंबर। नेक्स्ट टाइप आ चुका है दोस्तों, है भाई, यस, ये बताइएगा जल्दी से करो। पच्चीस सीपी है भाई, एसपी थोड़ा है। अगर आपको ओवरऑल सिद्धार्थ प्रतीक संतरा बारह परसेंट लॉस हुआ, बारह परसेंट की फ्रैक्शन तीन बटे पच्चीस, यानी कि पच्चीस का सामान बाईस में बिका, टोटल एसपी बाईस है तो टोटल सीपी पच्चीस होना चाहिए था। नेक्स्ट टाइप आपके सामने आ गया, सबसे आसान है ये। एक व्यापारी ए नंबर ऑफ गुड्स खरीदता है बी में, बेचता है B number of goods A में, B less than A, B का मान छोटा है ए से, तो होल आउटले में क्या होगा? लेटेस्ट सवाल है। एक व्यापारी खरीदता है A number of goods, A article खरीदता है बी रुपए में, और वो बेचने की बारी आते तो बी आर्टिकल बेचता है ए रुपए में। तो मेरे दोस्तों बताओ क्या हुआ उसे? तो बी गुणा बी मेरे दोस्तों बी स्क्वायर, यानी कि मैं कह सकता हूं बी स्क्वायर का समान है तो ए गुणा ए ए स्क्वायर में बिका, बी स्क्वायर का समान है तो ए स्क्वायर में सेल हुआ। अब यहां पे बी छोटा, बी से बड़ा है ए, अगर ए का मान बड़ा है यानी कि बी स्क्वायर छोटा होगा ए स्क्वायर बड़ा होगा तो प्रॉफिट होगा, लॉस वाले तो हो ही नहीं सकते आंसर। ये भी नहीं आएगा डी, ये आएगा बी स्क्वायर से बड़ा है ए स्क्वायर मेरे प्यारे भाई, तो आपको प्रॉफिट होगा A square minus B square का, कितने सामान पे? बी स्क्वायर पे, और परसेंटेज में इंटू हंड्रेड परसेंट। ऐसे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, नंबर ऑफ आर्टिकल को सेम करते हैं दोस्त, लॉस नहीं आएगा प्रॉफिट आएगा, बिकॉज बी से बड़ा है ए, कम का सामान ज्यादा में बिक रहा है ना, that means we are having profit. आगे चलते हैं, अगला सवाल। सवाल है स्टूडेंट्स आपके सामने सैंतीस नंबर, ये करो बच्चों, इस सवाल का क्या आंसर है जी, जवाब दीजिएगा।
अरे मजा आ रहा है कि नहीं? ये क्वेश्चन दिल्ली पुलिस में आया है सर। हाँ दिल्ली पुलिस में आया है। हाँ SSC एस्पिरेंट स्टूडेंट्स। एक retailer purchase at a rate of 11 mangoes for 100 rupees. एक रिटेलर ने परचेज करे हैं 11 आम 100 रुपए के, एंड सोल्ड, बेच रहा है वो 10 आम 110 रुपए के। बेच क्या रहा है? 10 आम 110 रुपए के बेच रहा है। तो आपसे पूछा है परसेंटेज प्रॉफिट क्या है उसका, परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट और पर मैंगो सोल्ड। तो भाई 10 आम मेरे प्यारे भाई 100 के, यानी कि हजार, हजार का सामान मेरे दोस्तों कितने में बिक गया? ये लिखा है ना, 11 आम मेरे दोस्तों 100 के और ये 10 आम बेच रहा है वो 110 के, तो 11 गुणा 110 आ जाएगा 1210। यानी कि अल्टीमेटली मैं कह सकता हूं कि 1000 का सामान 1210 में जा रहा है, तो 21% का वो प्रॉफिट कमा रहा है। ये आंसर है सी ऑप्शन करेक्ट। सभी बच्चे समझ पाए? अगला करेंगे मेरे दोस्तों, सवाल आएगा आपके सामने यहां पर 38 नंबर। जी जवाब दीजिएगा बच्चों, करो। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब देखिएगा मेरे प्यारे भी, बहुत बड़ा सवाल है। एक दुकानदार ने 60 पेंसिल खरीदी है 5 में 4 की दर से, अदर 60 पेंसिल खरीदी है 3 में 2 की दर से। उसने सभी पेंसिल को मिला दिया और उन्हें बेचा है 4 में 3 की दर से। तो आपसे पूछा कुल लाभ या हानि प्रतिशत। तो एक शॉपकीपर ने 60 पेंसिल खरीदी है at the rate of four, four rupees five. देखिए इधर मैं रुपीस लिखूंगा, इधर मैं आर्टिकल लिखूंगा। एक शॉपकीपर ने पेंसिल खरीदे मेरे दोस्तों, 4 पेंसिल कितने की? 5 रुपए की, at a rate of four, four rupees five. Another sixty pencil at a rate of two, four rupees three. तो 4 पेंसिल मेरे दोस्तों ये खरीदी है उसने 5 की, और ये अनदर 60 पेंसिल खरीदी at a rate of two, four rupee तीन। दो पेंसिल मेरे दोस्तों खरीदी है 3 की। फिर जब बेचने की बारी आई तो उसको बेच रहा है at the rate of three, four rupee four, four तीन, at the rate of three, three pencil बेच रहा है वो 4 रुपए में। तो आपसे पूछा है गेन और लॉस परसेंटेज। ठीक, अब प्यारे भाई ये भी 60 पेंसिल खरीदी थी, ये भी 60 पेंसिल खरीदी थी, तो इक्वल होना चाहिए ना। ये 4 पेंसिल खरीदी है 5 की, ये 2 पेंसिल खरीदी है 3 की, तो अगर यहाँ भी मेरे दोस्तों मैं 2 से गुणा कर दूं तो 4 पेंसिल कितने की खरीदी है? चार, 6 की। 4 पेंसिल कितने खरीदी है? 6 की। तो अल्टीमेटली हो गया कि उसने 8 पेंसिल 11 की खरीद ली है। अभी ये 8 पेंसिल उसने मिक्स कर दी ना सब, तो 4 4 8, 8 पेंसिल उसने 11 की खरीदी। जब बेचने की बारी आई, जब बेचने की बारी आई तो बेच रहा है मेरे दोस्तों He at the rate of three four four, वो तीन पेंसिल चार की बेच रहा है। जब बेचने की बारी आई वो तीन पेंसिल कितने की बेच रहा है, चार की। अब ये वही सवाल बनेगा जो पिछला क्वेश्चन था, ओवरऑल कितना परसेंटेज प्रॉफिट हुआ उसको, तो हम ये कह सकते हैं ग्यारह तिया तैतीस, तैतीस का अगर सामान था मेरे प्यारे भाई तो आठ चौक बत्तीस, बत्तीस में बिका, तैतीस का सामान था तो बत्तीस में बिका, तो उसको लॉस हुआ। कितने का लॉस हुआ, एक बटे तैतीस का लॉस हुआ, निगेटिव। तो यहां पे प्रॉफिट तो होगा नहीं, उसको लॉस होगा। एक बटे तैतीस का मतलब बी ऑप्शन उत्तर आएगा, three is to one by thirty three percent loss. तो जब भी ऐसा सवाल आए ना, आपको बस आर्टिकल को यहां पर सेम करना है, ठीक है ना। चार पेंसिल खरीदी है पांच की, दो पेंसिल है तीन की, तो मैंने यहाँ पे ये साठ पेंसिल साठ पेंसिल इसलिए दे रखा है कि उसने सेम आर्टिकल खरीदे। मैंने यहाँ पे आर्टिकल को सेम बनाया, फिर मिक्स कर दिया, आठ पेंसिल ग्यारह की होगी, फिर बेच किस भाव से रहा है, तीन पेंसिल चार की बेच रहा है चार रुपए की। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से इजीली कर सकते हैं। अगला सवाल, सवाल नंबर आएगा मेरे दोस्तों यहां पे थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन जी, जवाब दीजिएगा क्या उत्तर है, बनाओ, ठीक करो। दो आर्टिकल ए और बी के जो प्राइस है चार रेशियो पांच के रेशियो में, इन वस्तुओं को बेचने पर ए को दस परसेंट और बी को बीस परसेंट प्रॉफिट होता है। यदि दोनों के सेलिंग प्राइस में नौ सौ साठ रुपए का अंतर है तो दोनों का कुल सेलिंग प्राइस, कुल विक्रय मूल्य आपसे पूछा है। देखो दो आर्टिकल है प्यारे भाई, ए और बी, बिल्कुल बेसिक सवाल है। उनके, आवाज आ रही है ना, हाँ, उनके कॉस्ट प्राइस का जो रेशियो चार रेशियो पांच है, चार का है पांच का है। ए ने बेचा दस परसेंट के प्रॉफिट पे, तो चार का सामान दस परसेंट के प्रॉफिट में बेचेगा तो कितना आ जाएगा, फोर पॉइंट फोर। बी ने बेचा है बीस परसेंट के प्रॉफिट पे, पांच का सामान बीस परसेंट के प्रॉफिट में बेचेगा कितने में जाएगा, छह में। ठीक है भाई, आप बोलोगे जी सर, तो दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, चार पॉइंट चार और छह का डिफरेंस कितना आएगा जी, वन पॉइंट सिक्स। वन पॉइंट सिक्स का डिफरेंस आएगा, दोनों की सेलिंग प्राइस का डिफरेंस वन पॉइंट सिक्स है। वन पॉइंट सिक्स के लिए नौ सौ साठ है कितने गुना, तो आपका जवाब होगा सर छह सौ गुना है, सोलह छिक्कम छियानवे। दोनों के सेलिंग प्राइस का सम पूछा है, तो सेलिंग प्राइस का सम क्या आएगा, छह और चार पॉइंट चार यानी कि दस पॉइंट चार। तो दस पॉइंट चार में छुपा होता है तेरह, तेरह का मल्टीपल भी चेक कर सकते थे डायरेक्ट, इसमें से कोई भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये उत्तर आ जाता है। दस पॉइंट चार की वैल्यू पूछी है तो कितने गुना हो जाएगी, छह सौ गुना, तो छह हजार प्लस दो सौ चालीस, ए ऑप्शन इस सवाल का आंसर है, छह हजार दो सौ चालीस। बहुत अच्छा सवाल है, कई बार ये सवाल पेपर में आया है। ठीक है जी, आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन।
सवाल नंबर है आपके सामने चालीस। जी जवाब दीजिएगा दोस्तों, करो जी, बनाएं। <laughs> बच्चों मजा आ रहा है ना आप लोगों को? भाई वीडियो खत्म होने से पहले दस हजार लाइक्स पूरे करवा दीजिए। <laughs> करिए। सवाल नंबर आपके सामने आ रहा है बच्चों forty. This is one of the most important सवाल। ओके, ये क्वेश्चन मैं इतना तंग आ गया हूं इस सवाल से, इतनी बार ये पूछा गया है भैया मेल पे, डाउट ग्रुप में, हमारे फेसबुक के। आप समझ पा रहे हैं इस सवाल का क्या मतलब है? सभी के दिमाग में आ गया होगा कि डेविएशन है और एलिगेशन है। केवल ने पांच टेबल और तेरह तेरह चेयर खरीदी चौदह हजार दो सौ बीस रुपए में। उसने टेबल्स को बेचा पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट में, चेयर्स को बेचा दस परसेंट के लॉस पे। अगर इंटायर ट्रांजैक्शन में, पूरे लेन देन में तीन सौ अठहत्तर रुपए का प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, तो आपसे पूछा है what the difference between cost price of दो टेबल, दो टेबल और तीन चेयर के कॉस्ट प्राइस में डिफरेंस बताइए। जो चीज आपसे पूछेंगे ना बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। तो यहां पे दोस्तों आपको एलिगेशन नहीं दिखाई दे रहा, आपको ओवरऑल टेबल में चेंज दिया, चेयर चेयर में चेंज दिया, आपको ओवरऑल चेंज दिया है मेरे प्यारे भाई। तो यहां एलिगेशन से सॉल्व हो जाएगा। केवल ने क्या खरीदा? केवल ने पांच टेबल खरीदे, बहुत प्यार से समझाऊंगा, और तेरह चेयर खरीदी हैं। सवाल बेसिक है लेकिन कैलकुलेटिव, और कैलकुलेटिव आते हैं। पांच टेबल और तेरह चेयर उसने खरीदी, पांच टेबल को बेचा उसने पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पे, ठीक, तेरह चेयर को बेचा उसने दस परसेंट के लॉस पे। ओवरऑल क्या हुआ? ओवरऑल उसे तीन सौ अठहत्तर रुपए का लाभ हुआ है, लाभ। तो भाई चौदह हजार दो सौ बीस रुपए का उसने खरीदा था सामान टोटल, चौदह हजार दो सौ बीस पे तीन सौ अठहत्तर रुपए का उसे प्रॉफिट हुआ। तो परसेंटेज में कितना प्रॉफिट हुआ? इंटू हंड्रेड परसेंट। आप बोलोगे जी सर जीरो से जीरो कैंसल आउट हो जाएगा, हो जाएगा। किससे जाएगा जी ये? नौ से जा रहा है, मस्त एकदम। अभी नौ चौक छत्तीस या अट्ठारह से अट्ठारह दूनी छत्तीस मेरे दोस्तों, अट्ठारह कम अट्ठारह, तो अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, कितना आएगा मेरे प्यारे भाई यहां से एक सौ छब्बीस, और ये आ जाएगा आपका चार दो छह एक सौ बासठ, तो अट्ठारह निम्मा सेवेंटी नाइन, तो ये दो सौ दस बटे सेवेंटी नाइन और तो जाएगा नहीं। तो प्यारे भाई ये आ गया दो सौ दस बटे सेवेंटी नाइन परसेंटेज, ठीक है ना। तो ओवरऑल आपका प्रॉफिट परसेंटेज ये है मेरे प्यारे बच्चों, बोलो बात सही है?
अगर आप profit and Loss पे एलिगेशन लगाओगे तो डायरेक्ट किसका रेशियो आएगा, सीपी का रेशियो आएगा। ढाई नहीं है भाई, ये अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस और ये नौ बार जा रहा है, दो सौ दस बटे सेवेंटी नाइन हो रहा है। क्लियर है? आप बोलोगे जी सर। अब यहां एलिगेशन पे आप कैलकुलेशन करोगे तो कैलकुलेशन है टफ, तो पूरे को 79 से गुणा कर देते हैं, बटे 79 है, अगर मुझे ये हटाना है तो पूरे को 79 से गुणा कर देंगे। जैसे 79 की 15 में गुणा करेंगे तो कितना आएगा अभी 1200, अब 1200 से 15 कम करेंगे ग्यारह सौ पिचासी, वन वन एट फाइव, ठीक है भाई। 79 की 10 में जब गुणा करेंगे तो माइनस का 790 है, पूरे को 79 से गुणा कर देते हैं। कोई बच्चों का सवाल नहीं है ये, दूध पीते बच्चों का। इसमें से घटाएंगे मेरे प्यारे भी, 210 में से माइनस सेवेंटी नाइन को घटाएंगे तो आएगा आपका 1000, 200, 700, 900 और ये 1000 रेशियो। अभी ग्यारह सौ पिचासी में से 210 आप घटाएगा तो कितना आएगा मेरे दोस्तों, अभी सत पिछहत्तर, और ये आपका 11 में से 2 गया नौ, नौ सौ पिछहत्तर। आप बोलोगे जी सर। तो 25 से जाएगा मेरे प्यारे भी 40 बार, और ये 40 से एक कम है 39 बार। 975 कैसे काटा मैंने 25 से जल्दी, 1000 माइनस पच्चीस है, 40 चला गया फिर एक कम, तो 40 रेशियो उनतालीस आया। तो सीपी का रेशियो आया मेरे प्यारे भाई 40 रेशियो 39। ये सीपी का रेशियो आ गया। प्यारे बच्चे बात समझे कि नहीं समझे? आप बोलोगे जी बिल्कुल सही, सीपी का रेशियो 40 रेशियो 39 आ गया। आपसे पूछा दो टेबल और तीन चेयर के सीपी का डिफरेंस। पांच टेबल 40 की हैं, पांच टेबल 40 यूनिट की है, पांच टेबल 40 की, तो एक टेबल 8 यूनिट की है, तो दो टेबल होंगी 16 की। बोलो कैलकुलेशन कम से कम करो। तेरह चेयर उनतालीस की हैं, तेरह चेयर उनतालीस यूनिट की हैं, एक चेयर होगी 3 यूनिट की, तो तीन चेयर होंगी मेरे प्यारे भी 9 यूनिट की। इनका डिफरेंस आपसे पूछा यानी कि 7 यूनिट, 7 का मल्टीपल ये ऑप्शन नहीं है, 1260 है, 7 का मल्टीपल ये ऑप्शन नहीं है, 7 का मल्टीपल ये ऑप्शन भी नहीं है। ये उत्तर है ए, सवाल का आंसर है 1260 रुपए, रोकने वाला नहीं इस सवाल को। बताओ पांच टेबल 40 की तो एक टेबल 8 यूनिट की, दो टेबल 16 की, तेरह चेयर उनतालीस यूनिट की तो एक चेयर 3 यूनिट की, तो तीन चेयर 9 की, डिफरेंस आया 7, 7 का मल्टीपल निकालिएगा। <laughs> क्लियर है? सॉल्व भी कर सकते हैं मेरे प्यारे भी। सॉल्व कैसे कि यहाँ पे सीपी का तो रेशियो पता ही चल गया ना, अगर टेबल 40 की है तो उनतालीस के, तो 40 और उनतालीस होगा 79, 79 यूनिट की वैल्यू सवाल में 14,220 दे रखी, तो कितनी बार जाएगा, 1 टाइम्स जाएगा।
ठीक है, फिर नौ अट्ठे बहत्तर, एक सौ अस्सी बार जाएगा और कुछ जाएगा नहीं, ठीक है ना। वैसे भी अट्ठारह अट्ठे चौदह सौ चालीस से मेरे दोस्तों अट्ठारह का में वन एट्टी बार जा रहा है, तो सात की वैल्यू भी एक सौ अस्सी बार जाएगा, अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, बारह सौ साठ रुपए इस क्वेश्चन का आंसर है। इससे मस्त सवाल और इससे मस्त सॉल्यूशन है नहीं इस सवाल का। आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल आपके सामने आएगा, चालीस नंबर सवाल था, मैं फेंक के मारूंगा आपकी तरफ। इकतालीस सवाल करो जल्दी से, कौन करेगा? क्या आप सवाल समझे? अभी तो शुरू भी नहीं हुआ। रेहाना ने उन्नीस सौ बीस रुपए में एक आर्टिकल खरीदा और उसकी शिपिंग पर एक सौ तीस रुपए खर्च किए। बहुत बढ़िया। उसने इसे बीस परसेंट लाभ पर बेचा। उस समय प्राप्त धन से उसने एक और वस्तु खरीदी और उसे पंद्रह परसेंट के लॉस पर बेच दिया। उसकी कुल हानि या लाभ प्रतिशत बताइए। आपसे प्रतिशत पूछा है, क्या इनकी जरूरत है? नहीं, ये आपको सक्सेसिव नहीं दिखाई दे रहा। भाई रिहाना ने उन्नीस सौ बीस रुपए में आर्टिकल खरीदा, एक सौ तीस रुपए उसके ट्रांसपोर्टेशन में लग गए, तो ये टोटल कॉस्ट आ गई। अब इस टोटल कॉस्ट से उसने क्या करा, सामान को बेच दिया बीस परसेंट प्रॉफिट पे। फिर बीस परसेंट प्रॉफिट पे उसने बेच दिया, जो भी उससे पैसा मिला उसने एक नई वस्तु खरीद ली और उस पैसे को उस, उस नई वस्तु को बेच दिया पंद्रह परसेंट के लॉस पे। ओवरऑल क्या हुआ, तो ये बीस और माइनस पंद्रह का क्या सक्सेसिव नहीं हो गया बच्चों? ओवरऑल क्या हो गया, बीस और माइनस पंद्रह का सक्सेसिव नहीं हो गया उसका प्रॉफिट। तो बीस और माइनस पंद्रह का सक्सेसिव कितना होता है, दो परसेंट, पांच माइनस तीन, दो परसेंट का ओवरऑल प्रॉफिट आएगा, ए ऑप्शन। सवाल की बस लैंग्वेज आपको डराने के लिए है, लेकिन क्वेश्चन तो बहुत आसान है, प्रीवियस ईयर सवाल है। ठीक है दोस्त, यस और नो? आपने किसी सामान को बेच दिया बीस परसेंट प्रॉफिट में, जो पैसा आया उससे एक और सामान खरीदा, उसको बेचा पंद्रह परसेंट के लॉस पे, तो that is successive, continuous change हो रहा है। अगला सवाल करेंगे, सवाल नंबर आपके सामने आएगा मेरे प्यारे भाई, यहां पर ये इकतालीस था, अपन लोग लेंगे बयालीस नंबर सवाल। करो जी, कौन करेगा इस प्रश्न को, बनाओ दोस्तों। सवाल ये है कि एक्स वाई को बारह परसेंट के लॉस पर एक सामान बेचता है, वाई इसे जेड को बेचता है नौ परसेंट के प्रॉफिट पर। ठीक है, यदि जेड ने इसके लिए इक्कीस हजार पांच सौ बयासी रुपए पे किए हैं, तो आपसे पूछा है एक्स ने किस कीमत पर वस्तु खरीदी थी, एक्स ने किस कीमत पर वस्तु खरीदी थी, जवाब दीजिएगा मेरे प्यारे भाई। ये आपके सामने ऑप्शन है, करो।
जल्दी से। आप देख पा रहे हैं कि केवल ये सक्सेसिव है, ठीक है भाई, और आपको यहां पे केवल सक्सेसिव इफेक्ट लगाना है। अब देखिएगा मेरे दोस्तों, सबसे पहले आपके दिमाग में डिजिटल सम आना चाहिए मेरे प्यारे भाई, लेकिन यहां पे हर ऑप्शन का डिजिटल सम 9 हो रहा है, तो उससे तो बात बनेगी नहीं। एक्स ने क्या हुआ, एक्स ने सामान वाई को बेचा, वाई ने सामान जेड को बेचा। एक्स ने वाई को बेचा 12% के लॉस पे, वाई ने जेड को बेचा 9% के प्रॉफिट पे। जेड ने इतना पैसा पे किया तो एक्स ने कितना पे किया है। तो अब माइनस बारह और नौ का मेरे दोस्तों यहाँ पे इफेक्टिव भी निकाल सकते हैं, सक्सेसिव उससे भी हो जाएगा। रास्ते इस सवाल को करने के बहुत सारे हैं, जैसे अगर आपको ऑप्शन से करना है तो यह माइनस बारह और मेरे प्यारे भाई नौ का सक्सेसिव निकालो। माइनस बारह नौ का सक्सेसिव कितना होता है, माइनस का तीन और बारह निम्मा एक सौ आठ, ठीक है ना, बारह निम्मा एक सौ आठ बटे सौ, यानी कि लगभग पॉइंट एक सौ आठ बटे सौ तो मेरे दोस्तों लगभग लगभग आपका वन ही आ जाएगा ना, तो यानी कि माइनस चार आएगा अप्रोक्स, माइनस फोर परसेंट। माइनस का मतलब होता है लॉस, यानी कि ओवरऑल आपको चार परसेंट लॉस हुआ है, चार परसेंट। तो ये चार परसेंट लॉस करवाने के बाद वैल्यू है, ये जो है चार परसेंट लॉस के बाद ये वैल्यू आई है। आपसे पूछिए सौ परसेंट की वैल्यू है भाई, माइनस बारह और नौ का सक्सेसिव ये आएगा मेरे प्यारे भाई, माइनस फोर आएगा अप्रोक्स। तो फोर परसेंट लॉस के बाद प्राइस ये है, सौ परसेंट पे कितना था, तो जो भी प्राइस था इक्कीस हजार पांच सौ बयासी से तो ज्यादा ही होगा ना, तो ये दोनों उत्तर तो हो ही नहीं सकते। अब अगर मैं ये ऑप्शन मानता हूं, ये अगर बाईस हजार पांच सौ मानता हूं तो बाईस हजार पांच सौ को चार परसेंट कम करूंगा, चार परसेंट क्या आएगा मेरे दोस्तों इसका, बाईस हजार पांच सौ का चार परसेंट आएगा लगभग लगभग आठ सौ और सौ, नौ सौ रुपए कम करूंगा मेरे प्यारे भाई, तो इक्कीस हजार पांच सौ बयासी के नजदीक पहुंचेगा क्या? हाँ जी पहुंचेगा, यानी कि यही इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है, ये आंसर होगा ही नहीं। ऐसे कर सकते हैं, ये बेस्ट तरीका है मेरे प्यारे भाई, क्योंकि जब सवाल के ऑप्शन में काफी चेंज है, हजार हजार रुपए का तो डिफरेंस है ही ना, तो ऑप्शन से उड़ाने की कोशिश करो। यहाँ बारह परसेंट लॉस किया है एक्स ने, या वाई ने जेड को नौ परसेंट प्रॉफिट बेचा, इनका सक्सेस भी आ रहा है, यानी कि फोर परसेंट लॉस के बाद कीमत ये रह गई है। एक्स ने कितने में खरीदा था, इससे तो ज्यादा ही होगा, और ऐसा ऑप्शन होगा जिसको चार परसेंट कम करने पर ये आ जाए, ऐसा एक ही ऑप्शन है। अगला सवाल, no need to do whole calculation. सवाल नंबर है आपके सामने तैतालीस, जी इसका जवाब दीजिएगा, करो। ए ने बी को कोई वस्तु 25% प्रॉफिट पर बेची, बी ने सी को यह वस्तु 15% प्रॉफिट पर बेची, ठीक है, बी ने यह वस्तु सी को 15% प्रॉफिट पर बेची है। बी का जो लाभ है वो ए के लाभ से चालीस रुपए कम है, तो यहां बी और ए के प्रॉफिट में रिलेशन दिया है। तो आपसे पूछा है ए का सीपी बताओ, ए का सीपी करो, कौन करेगा? 25% की फ्रैक्शन वैल्यू है एक बटे चार, सौ मान के कर सकते हो, लेकिन पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू है तीन बटे बीस। यही है, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही यही है। तो चार और बीस का मेरे दोस्तों जो एलसीएम होता है, एलसीएम नहीं यहाँ पे प्रोडक्ट लेंगे अस्सी, तो मैंने मान लिया कि जैसे ए के लिए अस्सी है, अस्सी, कोई तकलीफ नहीं। ए ने सामान बेचा बी को बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट पे, तो अस्सी का पच्चीस परसेंट होता है बीस, यानी कि बी को मिला मेरे दोस्तों सौ, बी को सामान मिला सौ का। बी ने सी को बेचा पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट पे, यानी कि बी को कितना प्रॉफिट हुआ पंद्रह, बी को कितना प्रॉफिट हुआ जी पंद्रह, यही बात है। बोला बी का प्रॉफिट ए से चालीस कम है, ए का प्रॉफिट बीस है, बी का प्रॉफिट पंद्रह है, तो बी का प्रॉफिट ए से कितना कम है, पांच कम है। पांच की वैल्यू सवाल में चालीस दे रखी है, आठ गुना, एट टाइम्स। तो आपसे पूछा ए का सीपी, ए का सीपी एट टाइम्स होगा, सी का आठ गुना छह सौ चालीस रुपए, आंसर है सी ऑप्शन, खत्म। ठीक है ना। सौ मान के भी किए जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको बिल्कुल डेसिमल में नहीं जाना तो ये जो इनके डिनोमिनेटर होते हैं ना, इनका मल्टीपल मान लिया करो, कभी कोई दिक्कत आएगी नहीं जिंदगी में। आगे चलेंगे, अगला सवाल, सवाल नंबर आपके सामने है बच्चों यहां पर चौवालीस। ठीक है भाई, तीन चार क्वेश्चन और हैं फिर ये चैप्टर समाप्त आपका। ये करो जरा, ये सक्सेसिव वाला टाइप चला, आप सक्सेसिव वाला, ठीक है ना, चार पांच क्वेश्चन कराऊंगा सक्सेसिव के, उड़ उड़ के करोगे आप फिर पेपर में। ए ने एक साइकिल खरीदी और बी को हजार के प्रॉफिट पर बेच दिया। बी ने इसे सी को पांच परसेंट के लॉस पर बेचा, सी ने डी को दस हजार, दस परसेंट प्रॉफिट में बेचा है दस हजार चार सौ पचास रुपए में। ठीक है, यदि डी ने सीधे वहां से साइकिल खरीदी होती जहां से ए ने खरीदी है, यदि डी ने सीधे वहां से साइकिल खरीदी जहां से ए ने खरीदी है, तो आपसे पूछा उसे कितनी राशि की बचत होती। चलो दोस्त करो, तो आप सबसे पहले ये निकालो कि ए का सीपी क्या है। आप ये निकालो ए का सीपी क्या है। ए ने मोटरसाइकिल बेची है बी को, तो ए ने बी को जो मोटरसाइकिल बेची है हजार रुपए का प्रॉफिट कमाया है। अब बी ने बेची है सी को पांच परसेंट लॉस पर, सी ने बेची है डी को दस परसेंट के प्रॉफिट पर। ठीक है जी, यदि डी ने सीधे वहां से खरीदी होती जहां से ए ने खरीदी है, तो आपको ना ए का सीपी निकालना है। तो देखो यहां देखो दो बार सक्सेसिव हो रहा है, बी ने बेचा है सी को पांच परसेंट के लॉस पर, सी ने बेचा है डी को दस परसेंट के प्रॉफिट पर, और बेची कितने में, दस हजार चार सौ पचास में। पांच परसेंट लॉस का मतलब क्या होता है, एक बटे बीस, यानी कि बीस की साइकिल थी तो उन्नीस में बेची, यही है, इनटू सक्सेसिव है ये तो। सी ने बेचा डी को दस परसेंट प्रॉफिट पर, दस परसेंट मतलब दस की साइकिल थी तो ग्यारह की बेची, तो उन्नीस गुणा ग्यारह की वैल्यू ही सवाल में दस हजार चार सौ पचास रुपए दे रखी है, अभी दस हजार चार सौ पचास रुपए। तो आप मुझे बताओ कितने गुना है, उन्नीस गुणा ग्यारह तो दो सौ नौ होता है, तो 209 का मेरे प्यारे भाई ये 50 गुना है, 209 पंजे 1045, तो भी 50 गुना आ जाएगा 10,000। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि बी की जो बी का जो कॉस्ट प्राइस है 10,000 रुपए है। ए ने बी को चुपकाई थी 1000 प्रॉफिट में, तो ए का जो कॉस्ट प्राइस हो गया वो 9000 रुपए हो गया। आप बोलोगे जी सर ए का कॉस्ट प्राइस 9000 है। डी अगर सीधा ए से खरीदता तो कितना फायदा होता भाई? डी ने जब सी से खरीदी तो पड़ी 10,450 की, अगर डी सीधा नौ ए से खरीदता तो 9000 की पड़ती, तो फायदा कितने का होता? 1450 रुपए का फायदा होता। गैप देख लीजिए, 10,450 में से 1450 आप घटाएंगे तो सॉरी 9000 घटाएंगे 1450 का आएगा। बहुत जबरदस्त सवाल है, शानदार क्वेश्चन। अगला लेंगे सवाल आपके सामने यहां पर चौवालीस था, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन दोस्तों, बनाइएगा जरा जल्दी से, क्या होगा जी आंसर, बोलो बोलो। बेईमान दुकानदार वाले सवाल भी हैं, वो सबसे लास्ट में है ना, उसके लिए डिस्काउंट पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा पहले, वो भी समझाऊंगा अभी। हाँ जी, वीडियो खत्म होने से पहले दस हजार लाइक्स पूरे करवाइए। अरे मजा आया कि नहीं आपको आज की क्लास में? ढाई घंटे हो गए अब तो पढ़ाते हुए, हमारा फोन भी डिस्चार्ज हो गया। संजय पर बात करें, जयदीप सर क्लास क्यों नहीं ले रहे हैं सर, प्लीज बात कीजिए ना। कहाँ क्लास नहीं ले रहे बताओ? अच्छा यूट्यूब पे कह रहे हैं, अरे भाई चलो मैं उनसे बोलूंगा थोड़ा चैट कम करें, बात क्लास ले लें यूट्यूब पे। ए किसी आर्टिकल को, ए एक वस्तु को बी को बेचता बीस परसेंट प्रॉफिट में, बी बेचता है सी को पंद्रह परसेंट लॉस में, सी बेचता है डी को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट में। यदि ए और सी के प्रॉफिट का डिफरेंस 132 है, ए और सी के प्रॉफिट का डिफरेंस 132 है, तो बी ने एक्स में वस्तु खरीदी, एक्स का मान क्या है? बहुत अच्छा सवाल है मेरे प्यारे भाई। ओके, तो मेरे दोस्तों यहां पे चार बंदे हैं, ये ए बी सी डी। आपको कैलकुलेशन को अगर जस्ट इग्नोर करना है तो ये जो परसेंटेज दिखाई दे रहे हैं इनको करो फ्रैक्शन में कन्वर्ट। 100 मान के भी बनाया जा सकता है। 20% की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे पांच, पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे बीस और पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू है एक बटे चार। तो इनका प्रोडक्ट पांच बीस सौ चौका चार सौ, यानी कि मैंने ए का सीपी चार सौ मान लिया, चार सौ, बहुत बढ़िया किया ना मैंने, चार सौ। तो ए ने बी को बेचता बेच दिया वन बाई फाइव प्रॉफिट पे, तो चार सौ का वन बाई फाइव कितना होता है दोस्तों, अस्सी।
अभी क्लियर है? तो बी को सामान पड़ा 480 का। फिर मेरे दोस्तों बी ने बेचा है सी को 15% के लॉस पे, तो 480 का 15% कितना है मेरे दोस्तों? 72। 480 का 15% कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों? 72, यानी कि ये आ जाएगा 408। 80 माइनस बहत्तर चार सौ आठ। फिर सी ने बेचा डी को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट में, 408 का 25% कितना आ जाएगा? 104। तो सी ने डी को बेचा 104 के प्रॉफिट में। बोला क्या? बोला है ए और सी के प्रॉफिट का डिफरेंस 132 है, ए का प्रॉफिट है 80, सी का है 104, डिफरेंस कितना है बच्चों? 80 और 104 का जो डिफरेंस है यहां पर 24 है, 24। तो 24 यूनिट की वैल्यू सवाल में 132 रुपए दी हुई है, यही आ रहा है ना? दो आएगा मेरे प्यारे भाई, कट नहीं रहा ना, कट रहा होगा। एक चार सौ आठ का पच्चीस परसेंट बच्चों यहाँ पे सॉरी 102 आएगा, एक बटे चार करेंगे ना, तो ए का प्रॉफिट 80 है, सी का 102 है, इनका डिफरेंस आएगा ए और सी के प्रॉफिट का डिफरेंस 22। 22 की वैल्यू सवाल में 132 रुपए दी है बच्चों, 6 गुना है, 6 टाइम्स। बी ने सामान खरीदा था 480 में, 480 की वैल्यू पूछिए 6 गुना, 2400 प्लस 480 2880 रुपए आंसर है, डी ऑप्शन करेक्ट। समझ में आया? तो मिनिमम कैलकुलेशन में आप ये सवाल उड़ा सकते हो भाई। मजा आया कि नहीं? यहां कोई डेसिमल का चक्कर नहीं रहेगा, नहीं रहेगा। अगला सवाल है 46 नंबर, इसको कर दो। यस, बहुत बढ़िया सवाल। कौन करेगा दोस्त? कौन करेगा, कौन करेगा? ए है बेटा, चुनमुन शुक्ला ए। दो और है बस, बताइए। एक घड़ी को 25% प्रॉफिट पर बेचा गया, यदि घड़ी के कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दोनों को 75 रुपए घटा दिया जाए तो प्रॉफिट 30% होगा। घड़ी का ओरिजिनल सेलिंग प्राइस बताओ, ये ऑप्शन है। तो क्या ये आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड नहीं दिखाई दे रहा? आप रेशियो के डिफरेंस से भी कर सकते हैं, ये सीपीएसपी है। एक घड़ी को 25% प्रॉफिट में बेचा गया, 25% प्रॉफिट का मतलब 4 का सामान था 5 में बेचा गया। सीपीएसपी दोनों को 75 रुपए कम किया गया, सीपी को भी 75 रुपए घटाया गया, एसपी को भी 75 रुपए घटाया गया। नया प्रॉफिट है 30%। 30% प्रॉफिट का मतलब 10 का सामान अब 13 में है। तो भाई ये सीपी है दोस्तों, अभी तेरह चौका बावन, दस पंजे पचास, डिफरेंस कितना आ रहा है? दो। दो की वैल्यू कितनी है बच्चा पार्टी? दो की वैल्यू है भैया यहां पर पिछहत्तर गुणा दस और तेरह गुणा पिछहत्तर, तीन गुणा पिछहत्तर, तो दो की वैल्यू है तीन गुणा पिछहत्तर। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। आपसे पूछी है यहां पर का, आपसे पूछा है घड़ी का selling price, original selling price. Original selling price यानी कि पांच यूनिट की वैल्यू पूछी है, मेरे पास दो यूनिट की वैल्यू है, पांच की वैल्यू निकालें तो ढाई से गुणा करनी होगी, ढाई से। अब जब ढाई से यहां पे गुणा करेंगे तो ढाई तिया साढ़े सात, साढ़े सात गुणा पिछहत्तर तो छप्पन पच्चीस में एक डेसिमल लगा दो, 562.5। बताओ इससे आसान क्या होगा, डी ऑप्शन। ठीक है, ठीक कर लोगे चलेगा ना, टाइप हमने कोई भी नहीं छोड़ा है। आगे चलेंगे, लास्ट सवाल हम लेंगे दोस्तों आज की क्लास का, पूरे प्रॉफिट लॉस का। हाँ बिल्कुल ठीक। इसके बाद डिस्काउंट बचेगा, डिस्काउंट वाले सवाल अभी नहीं करवाए हैं, उनको कल करवाएंगे, ये लिखिए। ठीक है भाई, डिस्काउंट, डिसऑनेस्ट डीलर और मिसलेनियस क्वेश्चंस जो बनते हैं वो कल करवाएंगे जी। ये बताओ जल्दी से क्या उत्तर है। दूध पानी वाला सवाल है प्यारे भाई, वो दूध पानी वाला, क्या आप समझ पा रहे हैं दूध पानी वाला सवाल? देखिए आदमी जो बेईमानी करता है ना दूध में दो तरीके से कर सकता है, एक तो प्राइस बढ़ा के और एक मिलावट करके। तो ओवरऑल जो प्रॉफिट होगा वो प्राइस और मिलावट का सक्सेसिव होगा, दैट इज द कंसेप्ट. बात समाप्त, एक लाइन में कंसेप्ट खत्म। Overall profit will be successive of price and मिलावट। एक आदमी पच्चीस रुपए पर लीटर पे दूध खरीदता है और उसमें पांच रुपए प्रति लीटर पानी मिलाता है, and adds water costing five rupees per litre in it. ठीक, अब पानी का प्राइस दिया है, ओके ओके। वो मिक्सचर को मेरे दोस्तों बेचता है cost price at a cost of ten percent more than pure milk. Pure milk के प्राइस से दस परसेंट ज्यादा में वो बेचता है मिक्सचर को, ठीक है। अगर he sold the mixture mark price, तो मिक्सचर को मार्क प्राइस पे बेचता है और उसे पैंतीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। तो आपसे पूछा है मिल्क और वाटर का क्या रेशियो है मेरे प्यारे मिक्सचर में, ये आपके सामने ऑप्शन है, ठीक है। करिए दोस्त जवाब दो, ठीक है भाई। तो यहां पानी तो फ्री का है नहीं, यहां पानी भी मिलाया जा रहा बिस्लेरी का, ठीक है। तो यहां इसको करने का तरीका थोड़ा सा बदल जाएगा। आप रेशियो ले लो, जैसे दूध कितने का पच्चीस रुपए पर लीटर वाला, पानी कितने का मिला रहा पांच रुपए पर लीटर वाला, तो रेशियो कितना हो जाएगा भाई, दूध अगर पांच का है तो पानी एक का है। सपोज मेरे दोस्तों उसके पास एम लीटर दूध है और डब्ल्यू लीटर मिल्क है, ठीक है दोस्त, आप बोलोगे जी सर यही है। वह मिश्रण को शुद्ध दूध से 10 परसेंट अधिक मूल्य पर अंकित करता है। तो यानी कि मेरे दोस्तों जैसे एम लीटर उसके पास दूध है, डब्लू लीटर मिल्क है, तो एक लीटर दूध तो एक रुपए का है ना, डब्लू का ये होगा, एक लीटर दूध पांच रुपए का है तो एम लीटर दूध ये होगा। ठीक है, अब क्या हुआ, अब दो मिक्स कर दिया, मिक्स उसने कर दिया मिक्सचर, मिक्सचर उसने बना दिया तो मिक्सचर बन गया एम प्लस डब्लू। इसको बेच रहा है वो दस परसेंट ज्यादा प्राइस पे, शुद्ध दूध से दस परसेंट ज्यादा प्राइस पे, शुद्ध दूध था पांच, पांच से दस परसेंट ज्यादा यानी कि साढ़े पांच का बेच रहा है मिक्सचर को। भाई मिक्सचर इतना बन जाएगा एम प्लस डब्लू लीटर साढ़े पांच में बेचेगा, हुआ पैंतीस परसेंट प्रॉफिट। पैंतीस परसेंट प्रॉफिट का मतलब समझते हैं सात बटे बीस, यानी कि अगर बीस उसका सीपी था तो कितने में बिक गया, सत्ताईस में बिक गया, ट्वेंटी सेवन। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई। देखो सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस, साढ़े पांच गुणा बीस मेरे दोस्तों एक सौ दस, डिफरेंस आएगा यहां से पच्चीस एम। बोलो ये एक सौ दस डब्लू, बीस गुणा साढ़े पांच एक सौ दस डब्लू और सत्ताईस, एक सौ दस माइनस सत्ताईस आएगा एट्टी थ्री डब्लू। तो मिल्क से वाटर का रेशियो कितना आ जाएगा, एट्टी थ्री ratio पच्चीस, डी ऑप्शन आंसर है। ठीक है ना, तो वन सिंगल लाइन में आप ये सवाल निपटा सकते हैं। आप ये देखो कि मिक्सचर का प्राइस कितना है, जब मिल्क और वाटर मिला देंगे तो टोटल मिक्सचर इतने लीटर बन जाएगा ना, इसको बेचा कितने जाएगा। अब दूध पानी एक जगह हो गया, साढ़े पांच के हिसाब से बेचेंगे, पैंतीस परसेंट प्रॉफिट हो, यानी कि पहले अगर बीस का सामान था अब सत्ताईस का हो गया, खत्म। चलेगा, बात समझ में आ गई, कोनो तकलीफ? इसी के साथ प्रॉफिट लॉस आपका पूर्णतः समाप्त होता है। हमने हर एक टाइप को यहाँ पे कवर करने की पूरी कोशिश की। इसकी पीडीएफ मैं Telegram Channel पे डलवा दूंगा, बाकी जो है हम कल करेंगे। बाय। ठीक है ना, अगर आपको लेक्चर पसंद आया है तो आप अपने कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट जरूर छोड़ें, जो भी आपका रिस्पॉन्स।